अस्सलाम वालेकुम। पिछले लेक्चर में हम लोगों ने FUNDAMENTAL CONCEPTS OF CHEMISTRY, जो केमिस्ट्री का चैप्टर नंबर वन है, उसके बहुत बेसिक मेजरमेंट रिलेटेड जो टॉपिक्स थे वो कंप्लीट किए थे। वो बेसिक टर्म्स थी जो आपको पता होनी चाहिए। अब इससे आगे के कॉन्सेप्ट्स की तरफ चल रहे हैं। इंशाल्लाह बाकी के जो कॉन्सेप्ट्स रहते हैं वो हम इस वीडियो लेक्चर में कंप्लीट कर लेंगे। अगर आपको लगे कि फेडरल बोर्ड से रिलेटेड कोई ए लेवल से रिलेटेड टॉपिक है जो कि आपको ज़रूरी रखता है, क्योंकि ऑब्वियसली वो वाली चीज़ें NED में नहीं पूछी जाती, लेकिन दूसरी किसी यूनिवर्सिटी जैसे NUST हो गई, जी आई के हो गई, ऐसी किसी यूनिवर्सिटी के लिए preparation कर रहे हैं तो आपके वो टॉपिक्स भी कहीं ना कहीं किसी हद तक पूछे जा सकते हैं। तो अगर आपको लगे कि ये ज़रूरी है, आप लोगों ने पूछना हो तो मुझे कमेंट्स में बता दीजिएगा, मैं वो टॉपिक पर अलग से वीडियो बना दूँगा। ठीक है जी। अच्छा, आगे बढ़ने के लिए mole समझने के लिए सबसे पहली बेसिक चीज़ें होती हैं कि आपको ATOMIC MASS पता होना चाहिए। ATOMIC MASS की अगर हम बात करते हैं तो what is atomic mass? Mass of atom. ठीक है, मास ऑफ एटम। मैंने पिछले लेक्चर में आप लोगों को बताया था कि जब भी हम मेजरमेंट की बात करेंगे तो उसका यूनिट और instrument suitable to the amount of quantity होना चाहिए। अब मास जो एटम का होता है वो बहुत स्मॉल अमाउंट में होता है, तो इसके लिए मैं कोई वेइंग बैलेंस यूज़ नहीं करूँगा। एटम का मास मेजर करने के लिए जो इंस्ट्रूमेंट यूज़ करते हैं उस इंस्ट्रूमेंट का मास, उस इंस्ट्रूमेंट का नाम क्या होता है? मास स्पेक्ट्रोमीटर। ठीक है, मास स्पेक्ट्रोमीटर से एक एटम का मास मेजर किया जा रहा होता है। ये तकरीबन तकरीबन उसी फिनोमेना पे काम कर रहा होता है जिस फिनोमेना के ऊपर इलेक्ट्रॉन गन काम करती है। अगर आपने पूछना हो इससे रिलेटेड डिटेल्स चाहिए तो मुझे बता दीजिएगा, उस पर एक अलग वीडियो लेक्चर बना लेंगे। अच्छा, ये तो इंस्ट्रूमेंट की बात हो गई। इसी तरह से अगर हम यूनिट की बात करें तो इसी तरह से यूनिट भी हम इसके लिए कोई छोटा सा सिलेक्ट करते हैं। मास ऑफ एटम मेजर करने के लिए जो हमने यूनिट स्टैंडर्डाइज किया है वो क्या कहलाता है? ए एम यू कहलाता है, ATOMIC MASS यूनिट। फिज़िक्स में इसको कैपिटल यू से भी डिनोट किया जाता है, कुछ जगहों पे इसको कैपिटल डी मतलब डेल्टन से भी रिप्रेजेंट किया जाता है, क्योंकि ये बेसिकली इसी बंदे के नाम के ऊपर जो साइंटिस्ट है उस, उसी नाम के ऊपर ये यूनिट बना रहा है। तो तीनों सिंबल्स आपने याद रखने हैं। A M U, A M U अगर लिख रहे हैं तो स्मॉल में लिखना है, वरना फिजिक्स में आपको ये मिलेगा या तो कैपिटल यू के नाम से या फिर डी के नाम से। ठीक है, तो एक ही चीज़ है। अब ए एम यू होता क्या है, ATOMIC MASS यूनिट हम कहते हैं किसको हैं, ये समझें। देखें, बहुत सारे हमारे पास आइसोटोप्स होते हैं, उनमें से जो मोस्ट स्टेबल isotope होता है वो कार्बन ट्वेल्व isotope होता है। अब कार्बन ट्वेल्व isotope का जो मास है उसके मास के अगर हम बारह इक्वल पार्ट्स करें तो जो एक पार्ट होगा कार्बन ट्वेल्व isotope के मास का उसे हम क्या कहते हैं, वन ए एम यू कहते हैं। ठीक है, ये हमारे पास ATOMIC MASS यूनिट की बेसिक डेफिनेशन है। Twelfth part of carbon twelve isotope mass is called one A M U. अच्छा, अब यहाँ पर अगर बात हुई है isotope की तो मैं इससे मिलती जुलती कुछ और टर्म्स भी आपको समझाता चलूँ। ये याद रखिएगा, हमारे पास तीन बेसिक टर्म्स हैं, आइसोटोप्स, आइसोटोन्स और आइसोबार्स।
ऐसी एटॉमिक स्पीशीज जिसमें क्या हो, सेम नंबर ऑफ प्रोटॉन हो, सेम प्रोटॉन्स हो तो उसे हम क्या कहेंगे, isotope कहेंगे। सेम प्रोटॉन और डिफरेंट न्यूट्रॉन, ये याद रखिएगा। इसी तरह से फिर हमारे पास isotone है। isotone क्या होती है? ऐसी एटॉमिक स्पीशी जिसके अंदर डिफरेंट प्रोटॉन हो बट सेम न्यूट्रॉन हो, उसे हम क्या कहते हैं? isotone कहते हैं। isobar क्या होता है? ऐसी एटॉमिक स्पीशीज जिसका मास नंबर सेम हो, ये याद रखिए। ये बहुत बेसिक टर्म्स हैं, इन तीनों के दरमियान आपको फ़र्क पता होना चाहिए। सपोज करें मेरे पास दो एटॉमिक स्पीशीज़ हैं, जिसमें से एक का एटॉमिक नंबर यहाँ पे थर्टीन लिखा हुआ है और मास नंबर यहाँ पर लिखा हुआ है ट्वेंटी सिक्स। दूसरी एटॉमिक स्पीशी है जिसका हमारे पास एटॉमिक नंबर थर्टीन लिखा हुआ है और मास नंबर यहाँ पर लिखा हुआ है ट्वेंटी सेवन। तो इसके अंदर कौन सा रिलेशन होगा? ये दोनों एक दूसरे की isotope होंगी, isobar होंगी, isotone होंगी। इसके लिए बेसिक सी चीज़ें हमें नज़र आ रहा है। एटॉमिक नंबर सेम है, मास नंबर डिफरेंट है, मतलब नंबर ऑफ न्यूट्रॉन डिफरेंट होगा, ठीक है। न्यूट्रॉन डिफरेंट है, प्रोटॉन सेम है, तो ये क्या हो गया? isotope हो गया, ठीक है। आइसोटोप्स हैं दोनों एक दूसरे के। बिल्कुल इसी तरीके से ये एग्जाम्पल भी समझें। अगर मेरे पास दो एटॉमिक स्पीशीज़ हैं थर्टीन और यहाँ पर हमारे पास ट्वेंटी सिक्स, इसी तरीके से यहाँ पर ट्वेल्व और यहाँ ट्वेंटी फोर लिखा हुआ है, तो इसके अंदर क्या चीज़ मैच कर रही है देखें ज़रा। एटॉमिक नंबर डिफरेंट है, मतलब प्रोटॉन सेम नहीं है। इसी तरीके से न्यूट्रॉन काउंट करते हैं। न्यूट्रॉन कैसे काउंट करें, इन दोनों का डिफरेंस निकालेंगे। न्यूट्रॉन यहाँ पर कितने आ रहे हैं, थर्टीन, न्यूट्रॉन यहाँ कितने आ रहे हैं, ट्वेल्व। तो इसके अंदर प्रोटॉन भी सेम नहीं है, न्यूट्रॉन भी सेम नहीं है। क्या इसका मास नंबर सेम है? मास नंबर भी सेम नहीं है। तो ना ये isotope है, ना ये isotone है, ना ये isobar है। बिल्कुल इसी तरीके से अगर मैं यहाँ पर इस स्पीशी को देखूँ ट्वेंटी सिक्स और यहाँ पर हमारे पास ट्वेल्व और ट्वेंटी फाइव, इसके अं-, इसके अंदर अगर मैं देख रहा हूँ एटॉमिक नंबर सेम है, proton sorry atomic number different है, प्रोटॉन डिफरेंट है, isotope तो ये हो ही नहीं सकता, ठीक है। इसी तरीके से मास नंबर देखते हैं, मास नंबर भी डिफरेंट है तो ये isobar भी नहीं हो सकता। अगर डिफरेंस चेक करूं, मेरे पास यहाँ डिफरेंस कितना आ रहा है, नंबर ऑफ न्यूट्रॉन कितने आ रहे हैं, थर्टीन, यहाँ पर डिफरेंस कितना आ रहा है नंबर ऑफ न्यूट्रॉन, यहाँ पर भी थर्टीन आ रहे हैं, मतलब न्यूट्रॉन सेम है, तो क्या होगा, ये isotone होगा। इसी तरीके से अगर दो एटॉमिक स्पीशीज़ का अगर मास नंबर सेम है तो वो क्या कहलाएंगी, एक दूसरे की isobar कहलाएंगी, ठीक है। अच्छा, अब जब ये बेसिक टर्म्स हमें समझ में आ गई हैं तो हम आते हैं atomic mass की तरफ। अच्छा, एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ याद रखिएगा कि जो atomic mass होता है वो मास नंबर के बराबर नहीं होता। मास नंबर जो हमारे पास आ रहा होता है, याद रखिएगा, मास नंबर सम होता है प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स का, ठीक है, और ये हमेशा एक होल नंबर होगा। वहीं अगर हम atomic mass की बात करें तो आपने देखा होगा डिफरेंट एलिमेंट्स का atomic mass डेसिमल पॉइंट में भी आ रहा होता है, मास नंबर कभी डेसिमल पॉइंट में नहीं जाएगा, ठीक है। और atomic mass का यूनिट भी होता है, मास नंबर सिर्फ तादाद है, इसका यूनिट नहीं होगा, ठीक है जी। अच्छा, अब एक और इम्पॉर्टेंट चीज़, हमारे पास जो भी न्यूट्रॉन है, प्रोटॉन है, उसके अंदर जो मासेस होते हैं, सपोज़ हमारे पास जो प्रोटॉन का मास है वो क्या होता है, one point zero zero seven, one point zero zero eight A M U, ये हमारे पास प्रोटॉन का मास है, ये न्यूट्रॉन का मास है। आगे वाली चीज़ें तो वैसे ही नेग्लिजिबल हैं, इसको राउंड ऑफ क्यों नहीं कर देते, और अगर राउंड ऑफ कर भी दिया तो भी फिर हमारे पास डेसिमल में वैल्यू नहीं आनी चाहिए, लेकिन उसके बावजूद भी डेसिमल में वैल्यू हमारे पास आ रही होती है। तो उसका क्या रीज़न है? बेसिकली जो हमारे पास atomic mass लिख रहे होते हैं हम किसी भी एलिमेंट का, वो क्या होता है, relative atomic mass होता है। अब ये relative atomic mass बड़ी इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजी है, ये याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है, इसको समझें, इससे रिलेटेड भी अक्सर क्वेश्चंस आ जाते हैं, ठीक है। क्या होती है relative atomic mass? सपोज करें मैं इन्वायरमेंट से क्लोरीन का एक सैंपल ले रहा हूँ, क्लोरीन का सैंपल लूँगा तो उसके अंदर हमारे पास दो isotope एग्जिस्ट करते हैं। ने-, नेचर से मैं कभी भी क्लोरीन का सैंपल उठाऊंगा तो एक क्लोरीन का 35 वाला isotope एग्जिस्ट करेगा और एक क्लोरीन का 37 वाला isotope एग्जिस्ट करेगा, ठीक है। तो मैं इसका मास क्या रखूं, 35 रखूं या 37 रखूं? ऑब्वियसली मुझे पता ही नहीं है अभी कौन सा किस क्वांटिटी में है, जो भी ज़्यादा क्वांटिटी में होगा उसी के ज़्यादा करीब करीब होगा उसका atomic mass, ठीक है। मतलब मुझे क्या पता होनी चाहिए, इन दोनों की परसेंटेजेस पता होनी चाहिए, परसेंट कॉम्पोजिशन पता होनी चाहिए मुझे उस क्लोरीन के सैंपल की कि उसमें कौन सा isotope किस मिकदार में मौजूद है, ठीक है। परसेंटेज को हम क्या कहते हैं, रिलेटिव अबंडेंस कहते हैं। ये वाला isotope होता है 75%, ये isotope होता है 25%। तो अगर मुझे रिलेटिव अबंडेंस की बेसिस पे कैलकुलेट करना पड़ गया कि सैंपल का मास कितना होगा, 75% ये isotope है, 25% ये isotope है, तो मैं कैसे कैलकुलेट करूंगा? relative atomic mass का फॉर्मूला क्या होगा, देखें। फॉर्मूला होता है सम ऑफ प्रोडक्ट, किन दो चीज़ों का प्रोडक्ट, देखें हमारे पास जो मास है isotope का isotope का मास मल्टीप्लाई बाय उसकी रिलेटिव अबंडेंस, ठीक है। ये अगर मैं करूँगा और सबको ऐड कर लूँगा तो मेरे पास क्या आ जाएगा, उसका relative atomic mass आ जाएगा। इस चीज़ के लिए मैं किस तरीके से सॉल्व करूँ देखें। बेसिकली हमारे पास यहाँ पर मास कितना है, 35 मल्टीप्लाई बाय रिलेटिव अबंडेंस कितनी है, 75%, परसेंट मतलब डिवाइडेड बाय 100, तो ये प्रोडक्ट आ गया, ठीक है। यहाँ क्या लिखा है, सम, मतलब इस तरह का कोई और है तो वो भी ऐड करेंगे। 37 मल्टीप्लाई बाय 25% डिवाइडेड बाय 100, ठीक है। जब हम इस चीज़ को सॉल्व करेंगे तब जाके हमारे पास कितना मास आ रहा होगा, 35.5 AMU। तो इस वजह से ये 35.5 आ रहा होता है, ठीक है। उम्मीद है आप लोगों को ये बात समझ में आ गई होगी। ये क्लोरीन का क्या है, relative atomic mass है, ठीक है। इस तरीके से हो सकता है आप लोगों से सवाल देके पूछा जा सकता है, ठीक है। इसके, इससे रिलेटेड कुछ एग्जाम्पल्स भी देख लेते हैं। जैसे कि हमारे पास एक सैंपल है एक अननोन एलिमेंट का, मैं अपनी तरफ से एक सवाल बना के दे रहा हूँ। सपोज करो कि ये हमारे पास सैंपल है 16 AMU, इसका एक isotope का मास है, दूसरे isotope का मास है हमारे पास सपोज 18 AMU, और मेरे पास जो इसका relative atomic mass आ रहा है वो आ रहा है सेवनटीन पॉइंट, सपोज 17.5 आ रहा है, ठीक है। ऑप्शंस मेरे पास क्या-क्या हैं, अब यहाँ पर ये बात समझिएगा कि कॉमन सेंस आपका जो है वो बहुत मैटर करता है, ठीक है। अगर आप में कॉमन सेंस है तो आप डायरेक्टली बहुत सिंपल सिंपल लॉजिक लगा कर भी इसको सॉल्व कर सकते हैं। एक हमारे पास आंसर है इसका 50%, एक ऑप्शन है हमारे पास इसका 25%, एक है 75%, एक है हमारे पास 90%, ठीक है। बल्कि 90 की बजाय 100% कर लेते हैं, सवाल थोड़ा और आसान हो जाएगा आप लोगों के लिए, ठीक है। और ये परसेंटेज किसकी पूछी हुई है, सपोज करें रिलेटिव अबंडेंस पूछी हुई है इस वाले isotope की, रिलेटिव अबंडेंस बतानी है हमें कि ये कितना परसेंट मौजूद है, ठीक है। तो लॉजिकली हमें क्या समझ में आता है कि अगर दोनों 50% होते तो इनका मास बिल्कुल दरमियानी आता, मतलब इन दोनों का एवरेज आता, वो क्या आता, 17 आता। अब ये 17 तो है नहीं, ये ज़्यादातर किसकी तरफ जा रहा है, 18 के करीब जा रहा है और उसके भी बिल्कुल मिडिल में है, मतलब ये ए वाला जो होगा कम क्वांटिटी में होगा, ये ज़्यादा क्वांटिटी में होगा। मुझे रिलेटिव अबंडेंस निकालनी है ए की, ये हो नहीं सकती, ये भी नहीं हो सकती, ये भी नहीं हो सकती। हमारे पास कौन सा ऑप्शन बचता है, 25% बचता है। मैथमेटिकली भी कैलकुलेट किया जा सकता है, लेकिन लॉजिकली अगर आप चीज़ों को देखेंगे, अगर वो हो सकती हैं, अगर आपको लगे कि फिजिबिलिटी बनती है उस सवाल की कि आप लॉजिकली कॉमन सेंस की बेसिस पे सॉल्व कर सकते हैं तो कर लीजिएगा, वरना मैथमेटिकली कैसे कैलकुलेट करेंगे, फिर आपने इक्वेशन बनानी होगी। हमारे पास यहाँ पर कितना आ रहा है इसका मास, relative atomic mass आ रहा है 17.5 ए का अगर मास देखा जाए सिक्सटीन मल्टीप्लाई बाय परसेंटेज हमने कंसिडर कर ली इसकी एक्स डिवाइड बाय हंड्रेड, ठीक है। दूसरे वाले की हमारे पास क्या होगी कंसिडरेशन, एटीन मल्टीप्लाई बाय, अगर ये एक्स कंसिडर किया तो ये हंड्रेड माइनस एक्स होगा डिवाइडेड बाय हंड्रेड। और यहाँ पे इक्वेशन बना के फिर आप सॉल्व करोगे, लंबे तरीके से होगा, लेकिन आंसर इससे भी एक्यूरेट आएगा, वही आंसर आएगा जो हमने यहाँ पर लॉजिक की बेसिस पे, कॉमन सेंस की बेसिस पे लगाया है, ठीक है जी। आगे चलते हैं। relative atomic mass के बाद जो हमारे पास नेक्स्ट टॉपिक है वो है molecular mass और फार्मूला मास। अक्सर बच्चों को आखिरी वक्त तक ये कन्फ्यूजन रहती है क्योंकि नाइन क्लास से आप लोग ये टर्म सुनते हुए आ रहे होते हो, ठीक है, लेकिन आखिर तक जाके क्लियर हो ही नहीं रहा होता है बहुत सारे लोगों को कि molecular mass और फार्मूला मास में फ़र्क क्या है। ये याद रखना, molecular mass की टर्म सिर्फ और सिर्फ प्योरली कोवेलेंट कंपाउंड्स के लिए यूज़ होती है क्योंकि मॉलिक्यूल्स कोवेलेंट कंपाउंड्स में ही एग्जिस्ट कर रहे होते हैं। वहीं अगर आप फार्मूला मास की बात करो तो ये चीज़ होती है किसके लिए, फार्मूला यूनिट्स के लिए। Now what does it mean by formula units, इस चीज़ को समझें। बेसिकली मॉलिक्यूल्स की बात की जाए, जैसे सी एल टू का एक मॉलिक्यूल होता है, ठीक है, वो एक इंडिविजुअल यूनिट है। लेकिन अगर मैं एन ए सी एल की बात करूं तो आपको पता है ये एक आयनिक कंपाउंड है। अगर एन ए पॉजिटिव मैं एक रख रहा हूँ तो मुझे बताओ कि ये न्यूट्रलाइज कैसे होगा, एक क्लोराइड आयन आएगा, लेकिन अगर एक और क्लोराइड आयन आ रहा है तो ये इससे भी अट्रैक्शन शो करेगा। इन दोनों को न्यूट्रल करने के लिए एक सोडियम आयन आ रहा है। अब क्या मैं इसे पार्टिकल कह सकता हूं या इसे पार्टिकल कह सकता हूं? ऑब्वियसली कलेक्टिवली एक बड़ा पार्टिकल बनाएंगे, लेकिन यहाँ पर इंडिविजुअल पार्टिकल नहीं है, मॉलिक्यूल नहीं है, ठीक है। यहाँ पर बेसिकली हमारे पास एटम्स का, सॉरी आयंस का एक रेशो है, ठीक है। वो जो स्मॉलेस्ट रेशो हमारे पास आ रहा होता है वो क्या कहलाता है, फार्मूला यूनिट कहला रहा होता है। और इसके साथ साथ हम फार्मूला यूनिट उसको भी कंसिडर कर रहे होंगे अगर हमारे पास आयनिक कंपाउंड के अंदर क्रिस्टलाइज्ड वाटर मौजूद है, ठीक है। तो फार्मूला यूनिट्स की, फार्मूला मास की टर्म उनके लिए भी यूज़ होती है। तो ये बेसिक चीज़ है, ये याद रखिएगा। molecular mass की टर्म आपने कोवेलेंट कंपाउंड्स के लिए यूज़ करनी है, फार्मूला मास की टर्म आपने आयनिक कंपाउंड्स के लिए यूज़ करनी है। प्योरली आयनिक भी हो सकते हैं या फिर अगर उसमें क्रिस्टलाइज वाटर आ जाए तो भी आप उसके लिए फार्मूला मास की टर्म यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। आपने क्या करना होगा, उसमें मौजूद सारे के सारे एटम्स का सम करके जवाब देना होगा। जैसे कि आपको कुछ बेसिक एलिमेंट्स तो पता ही होने चाहिए, ठीक है। जैसे हाइड्रोजन ऑब्वियस सी बात है, सबको पता होता है, वन होता है इसका मास। हीलियम की बात करते हैं फोर होता है। हीलियम वैसे किसी मॉलिक्यूल में आ नहीं रहा होता, इनर्ट गैस है। इसके अलावा लिथियम की बात करते हैं, लिथियम का सेवन होता है। बेरिलियम की बात करें तो इसका नाइन होता है, बोरॉन का इलेवन होता है। इसी तरीके से फिर हमारे पास मैग्नीशियम की बात करें ट्वेंटी फोर, सोडियम की बात करें ट्वेंटी थ्री, कैल्शियम की बात करते हैं फोर्टी होगा।
इसकी अगर इसके अलावा हम उसको देखें, क्या नाम है इसका, कैल्शियम के बाद पोटेशियम को, तो उसका थर्टी नाइन होगा। इसके अलावा हमारे पास एल्युमिनियम का पता होना चाहिए ट्वेंटी सेवन, सिलिकॉन का ट्वेंटी एट, फॉस्फोरस का थर्टी वन, सल्फ़र का थर्टी टू, ऑक्सीजन का सिक्सटीन। ये याद रखिएगा sixteen is the most important number. Oxides होते हैं बहुत सारे एलिमेंट्स के, सिक्सटीन की टेबल याद कर लो, बहुत आसानी होगी mole के stoichiometry के न्यूमेरिकल्स के अंदर, ठीक है जी। अच्छा, नाइट्रोजन का हमारे पास कितना होता है, फोर्टीन होता है। इसके अलावा अगर बात करें हम क्लोरीन, क्लोरीन का थर्टी फाइव पॉइंट फाइव होता है। फिर फ्लोरीन की बात करते हैं नाइनटीन होता है, ठीक है। ये बहुत बेसिक बेसिक एलिमेंट्स हैं इनके, आपके आपको इनके मासेस पता होने चाहिए। इसी की बेसिस पे अगर मैं आपसे बोलूँ कि मुझे H two S O four का निकालना है तो मैं क्या करूँगा, सल्फ़र का थर्टी टू, ऑक्सीजन का क्या होता है sixteen, multiply by four, table याद होगा, डायरेक्टली बता दोगे कि क्या वैल्यू आ रही है, ठीक है। सिक्सटी फोर आएगा, फोर से मल्टीप्लाई करने पे यहाँ पे टू आ जाएगा, हमारे पास इसका मास आ गया नाइन्टी एट, ठीक। कैलकुलेशन आपकी फास्ट होनी चाहिए इससे रिलेटेड। अब देखो, अच्छा, कई दफ़ा ऐसा होता है कि अगर आप एक सिलेक्टिव ग्रुप का मास प्रैक्टिस कर करके आपको याद हो गया ना, तो आपका टाइम बहुत बचेगा। फॉर एग्जांपल अगर मैं इसमें से टू माइनस कर दूं तो एस ओ फोर का हमारे पास मास आ रहा है नाइन्टी सिक्स, ठीक है। तो टाइम बचाने के लिए आप इसका अगर देखो, सोडियम सल्फेट की अगर हम बात करें तो नाइन्टी सिक्स हमारे पास इस पूरे पार्ट का है, ट्वेंटी थ्री मल्टीप्लाई बाय two क्या आ जाएगा, फोर्टी सिक्स आ जाएगा। डायरेक्टली ऐड कर देंगे हम इसके अंदर टू और वन फोर, ये हमारे पास आ गया ए एम यू के अंदर, ठीक है जी। तो इस तरीके से आपका काम आसान हो जाएगा। कार्बोनेट्स की अगर बात करें, calcium carbonate C O three, calcium का फोर्टी होता है, कार्बन का twelve, oxygen sixteen multiply by three forty eight. अब इसमें ये जो नेगेटिव आयन वाले पार्ट है, मॉलिक्यूलर आयन्स, याद कर लो, बहुत टाइम बचता है। जैसे इसका हमारे पास सम कितना आ रहा है, सिक्सटी आ रहा है, सिक्सटी प्लस फोर्टी कितना आ गया हमारे पास, हंड्रेड। किस तरह से टाइम बचेगा, सपोज कहीं पर ये चीज़ आ गई N A two C O three, तुमने यहाँ पर ट्वेंटी थ्री का डबल लिख देना है, forty six plus sixty, directly तुम्हें पता चल जाएगा, ठीक है। वन ज़ीरो सिक्स हमारे पास आ गया इसका मास। लिथियम कार्बोनेट, ये फार्मूला है हमारे पास, लिथियम का seven multiply by two fourteen plus sixty, ये आ गया हमारे पास, sorry fourteen multiply by sorry seven multiply by two, ठीक है ये सही है।
सेवेंटी फोर हमारे पास आ गया इसका मास, ठीक है। अच्छा, एक और कन्फ्यूजन बच्चों को ये होता है, बच्चों को आगे तक आ आकर भी फार्मूला मेकिंग नहीं आई हुई होती है। फार्मूला बनाया कैसे जाता है इसके ऊपर भी तुम लोगों की ठीक ठाक ग्रिप होनी चाहिए। Aptitude में बहुत फ़र्क पड़ता है। कई दफ़ा ऐसा होता है कि अगर आप एक बेहतरीन किस्म की यूनिवर्सिटी में एडमिशन दे रहे हैं तो वो आपको इक्वेशन भी नहीं दे रहा होता है stoichiometry के सवाल के लिए, वो आपको बता देता है वर्डिंग के लिहाज से कि भाई इस चीज़ ने इसके साथ इतना रिएक्शन किया, बताओ क्या चीज़ कितनी प्रोड्यूस होगी। अब stoichiometry में आप लोगों को ये चीज़ पता होगी कि आपको एक बैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन चाहिए होती है। अगर आपकी फार्मूला मेकिंग पे ग्रिप होगी ना तो आपको इक्वेशन बनानी भी आ जाएगी। बहुत सिंपल चीज़ें, आपको वो चंद बेसिक चीज़ें याद रखनी है, ख़ास तौर पे आयनिक कंपाउंड्स के लिहाज से। अगर आपको तमाम एलिमेंट्स का पता है जो सबसे ज़्यादा यूज़ होते हैं, उन एलिमेंट्स का पता है कि इस पर कौन सा चार्ज आ रहा है, तो फार्मूला बहुत आराम से बनाया जा सकता है। देखते हैं, जैसे group one two three four five six seven, ये सारी ए फैमिली है पीरियोडिक टेबल की। इसमें कौन कौन से एलिमेंट्स होते हैं हमारे पास? Helium, lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium, francium, ठीक है, बेरिलियम, मैग्नीशियम, फिर हमारे पास आ जाएगा कैल्शियम। जो सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाले वही मैं यहाँ पर स्पेसिफिकली लिख देता हूँ। बोरॉन, एल्युमिनियम, फिर हमारे पास आ जाएगा कार्बन, सिलिकॉन, इसके अंदर हमारे पास आ जाएगा फिफ्थ वाले में nitrogen, phosphorus, oxygen, sulphur, fluorine, chlorine, bromine, iodine, astatine, ठीक है। अच्छा, ग्रुप बेसिकली क्या बता रहा होता है हमें, उसके आउटर मोस्ट शेल के अंदर कितने इलेक्ट्रॉन है वो बता रहा होता है। और आपको पता है ऑक्टेट रूल के लिहाज से अगर सोचा जाए, ठीक है, तो स्टेबल होने के लिए या तो आउटर मोस्ट शेल कंप्लीट करना होता है एट इलेक्ट्रॉन से, या फिर उसे पूरा खाली करना होता है। अब मुझे बताओ ग्रुप वन के अंदर जितने भी एलिमेंट्स हैं, अगर मैं उनकी आउटर मोस्ट शेल की बात करूं, एक इलेक्ट्रॉन है ना उसके अंदर, स्टेबल होने के लिए क्या ज़्यादा आसान है, एक लूज़ करना या सेवन गेन करना? ऑब्वियस सी बात है एक लूज़ करना आसान होगा। एक इलेक्ट्रॉन लूज़ करेंगे तो इसके ऊपर कैसा चार्ज आएगा, प्लस वन। ग्रुप टू के एलिमेंट्स की बात करें तो दो लूज़ करना आसान होगा या छः गेन करना? दो लूज़ करना आसान होगा तो प्लस टू चार्ज आ जाएगा, ठीक है। डायवेलेंट कैटाइंस बनाते हैं। ग्रुप थ्री की बात कर रहे हैं, तीन इलेक्ट्रॉन लूज़ करना आसान होगा या पाँच गेन करना? तीन लूज़ करना आसान होगा, प्लस थ्री आ जाएगा। फोर वाले, अब यहाँ पर चार लूज़ करना आसान है या चार गेन करना, डिपेंड करता है वो रिएक्ट किससे कर रहा है। अगर एक नॉन मेटल से रिएक्ट कर रहा है तो यहाँ पर ये मेटल के तौर पे बिहेव करेगा, इलेक्ट्रोपॉजिटिव एलिमेंट के तौर पे बिहेव कर रहा होगा। अगर एक मेटल से रिएक्ट कर रहा है तो इलेक्ट्रोनेगेटिव के तौर पे बिहेव कर रहा होगा, ठीक है। जैसे एग्जाम्पल भी देख लेंगे थोड़ी देर में हम किस किस तरह की बातें हो रही हैं यहाँ पर, ठीक है। प्लस माइनस फोर दोनों ही लगा देता हूँ। हाइड्रोजन एक एक्सेप्शनल केस है, ये डुप्लेट रूल फॉलो करता है तो प्लस माइनस वन लगा रहा हूँ मैं यहाँ पे, ठीक है। अच्छा, सेवन सॉरी फाइव के बाद, फोर के बाद हमारे पास आ गया फाइव। पाँच इलेक्ट्रॉन लूज करना आसान है या तीन गेन करना? ऑब्वियसली तीन गेन करना आसान होगा। ट्राइवेलेंट कैटाइन सॉरी एनाइन बना सकता है। इसी तरीके से छः की ग्रुप सिक्स की बात करें, दो गेन करना आसान होगा, एक गेन करना आसान होगा, ठीक है। किसी भी बाइनरी आयनिक कंपाउंड की हम बात करें तो उसके अंदर मेटल या जो पॉजिटिव आयन है उसके आखिर में आई यू एम का सफिक्स आ रहा होता है। नोट करें जितने भी मेटल्स हैं उन सब के आखिर में आई यू एम का सफिक्स आ रहा होता है रियल नेम्स के आखिर में, ठीक है। जैसे lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium. कुछ लोगों का सवाल होगा सर आयरन के नाम के आखिर में तो नहीं आ रहा होता, क्योंकि आयरन उसका रियल नेम नहीं है। आयरन का रियल नेम होता है फेरम, ठीक है। गोल्ड के आखिर में नहीं आ रहा होता, गोल्ड का जो रियल नेम होता है ऑरम होता है वो, ठीक है। ए यू उसका सिंबल होता है, ठीक है। रियल नेम्स के आखिर में आई यू एम आ रहा होता है। और जितने भी हमारे पास एलिमेंट्स ऐसे हैं जिन पे नेगेटिव आयन फॉर्म कर रहे हैं उनके आखिर में I D E का सफिक्स आता है, ठीक है। जैसे अगर मैं बोलूँ आपसे, आगे चलते हैं, जैसे हमारे पास मैं बोल रहा हूँ कि भाई आपने सोडियम क्लोराइड बनाना है तो कैसे बनाएंगे? आपको इनके चार्जेस याद होने चाहिए, जैसे अभी हमने देखे सोडियम का प्लस वन, क्लोराइड का माइनस वन, चार्जेस एक्सचेंज करते हैं। वैसे यहाँ पर एक्सचेंज होके वन वन आएगा तो वन लिखने की ज़रूरत नहीं होती। अगर मैं यहाँ पर कैल्शियम क्लोराइड लिखूँ तो कैल्शियम का प्लस टू होता है, क्लोरीन का माइनस वन होता है, टू यहाँ चला जाएगा, वन यहाँ चला जाएगा, ठीक है। तो कैल्शियम क्लोराइड का फॉर्मूला क्या बना, C A C L two. बहुत बेसिक सी चीज़ है, बहुत ऑब्वियस चीज़ है, इस चीज़ को याद करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपको चार्जेस याद होंगे, फॉर्मूले आप ऑटोमेटिकली बना लोगे। कैल्शियम ऑक्साइड की बात की जाए, ऑक्साइड, ऑक्सीजन के आखिर में I D E का सफिक्स आ रहा है, मतलब आयन है उसका। एल्यूमिनियम का चार्ज प्लस थ्री है, यहाँ आ गया, ऑक्सीजन का चार्ज माइनस टू होता है, यहाँ आ गया, ठीक है, एल्यूमिनियम ऑक्साइड बन गई हमारे पास। इसी तरीके से मैं बात कर रहा हूँ सपोज एल्यूमिनियम कार्बाइड की, कार्बन के ऊपर नेगेटिव चार्ज आया हुआ है, ऑब्वियसली एक मेटल के साथ है तो ये एज अ इलेक्ट्रोनेगेटिव बिहेव कर रहा है। कार्बन का चार्ज फोर होता है, एल्यूमिनियम का थ्री होता है, एक्सचेंज कर देंगे, इसका फोर यहाँ आ गया, इसका थ्री यहाँ आ गया, ये एल्यूमिनियम कार्बाइड का फॉर्मूला बन गया हमारे पास, ठीक है। इसी तरीके से फिर हम देखते हैं इसको, क्या नाम है हमारे पास, पोटेशियम, पोटेशियम नाइट्राइड की बात करते हैं। नाइट्रोजन और पोटेशियम, नाइट्रोजन का थ्री है यहाँ पर आ गया, पोटेशियम का वन यहाँ चला गया, पोटेशियम नाइट्राइड, ठीक है। फॉर्मूला मेकिंग आएगी तो आप बहुत बेसिक बेसिक चीज़ें कर सकते हैं। सपोज़ आपको रिएक्शन बनाने के लिए दे रहा है, वो कह रहा है कि भाई हमारे पास एक सपोज़ कोई भी गिवन अमाउंट है एल्यूमिनियम का, उसने ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन किया तो बताओ कितना एल्युमिनियम ऑक्साइड प्रोड्यूस होगा। तो ऑब्वियस सी बात है, आपको पता होगी ये चीज़ कि जब एल्युमिनियम ऑक्सीजन से रिएक्शन करेगा तो क्या बनेगा, एल्युमिनियम ऑक्साइड। फार्मूला लिख लिया, एक दफ़ा फार्मूला सही लिख लिया तो बैलेंस करना तो बहुत आसान काम है। ऑक्सीजन पहले बैलेंस कर दोगे टू आ जाएगा, या थ्री आ जाएगा, या फोर आ जाएगा, इक्वेशन बैलेंस हो गई, stoichiometry की कैलकुलेशन आप फिर कर सकते हो, ठीक है। फार्मूला मेकिंग समझ में आ गई आप लोगों को, molecular mass और फार्मूला मास भी निकालने आ गए, फार्मूला मास और मॉलिक्यूलर मास का फ़र्क भी समझ में आ गया। आगे चलते हैं, नेक्स्ट टॉपिक है हमारे पास mole का, कि mole क्या होता है। बहुत बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। बेसिकली mole किसे कह रहे होते हैं हम, अमाउंट ऑफ सब्सटेंस को कह रहे होते हैं, अमाउंट ऑफ सब्सटेंस। एन से रिप्रेजेंट किया जाता है mole को, और इसका यूनिट क्या होता है, एम ओ एल, ठीक है। फुल स्पेलिंग इसकी क्या होती है, एम ओ एल ई, और यूनिट कैसे लिखा जाता है, एम ओ एल, इसके अंदर ई नहीं शो कर रहे होते, ठीक है। इसकी जो फिजिक्स में डायमेंशन यूज़ हो रही होती है वो भी क्या होती है, एम ओ एल स्मॉल में लिखते हैं और आखिर में क्या लगा देते हैं, ब्रैकेट लगा देते हैं, स्क्वायर ब्रैकेट, ठीक है। एन इसका सिंबल होता है, याद रखना। अब बेसिकली है क्या, अमाउंट ऑफ सब्सटेंस को रिप्रेजेंट करने के लिए हम क्या यूज़ करते हैं, जो बेसिक ओरिजिनल डेफिनेशन बनी है mole की वो पार्टिकल्स की बेसिस पे बनी होती है, ठीक है। एक बहुत बेसिक फार्मूला मैं आपको दे देता हूँ, फिर उसी बेसिस पे हम डिफरेंट डिफरेंट चीज़ों की बेसिस पे समझेंगे। पार्टिकल्स की बेसिस पे जो बनी है उसके लिहाज से फार्मूला ये है हमारे पास, मास के लिहाज से जो डेफिनेशन बनी है उसके लिहाज से हमारे पास ये फार्मूला है। स्पेसिफिकली अगर हम वॉल्यूम की बात करें गैसेस के केस में, तो volume divide by molar volume 22.41 D M cube, अगर हम एस टी पी की बात कर रहे हैं, ठीक है। अगर आर टी पी की रूम टेम्परेचर प्रेशर की बात कर रहे हैं तो हमारे पास यहाँ पर 22.41 की जगह 24 डी एम क्यूब आ जाएगा, ठीक है। ओ लेवल्स वगैरह में 24 डी एम क्यूब यूज़ कर रहे होते हैं क्योंकि वहाँ आर टी पी की बात हो रही होती है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ों के साथ mole का रिलेशन है, डायरेक्टली आप यहाँ पे इक्वेट करा सकते हैं। ये हमारे पास mole होता है, ये हमारे पास नंबर ऑफ़ पार्टिकल्स हैं, mole की पार्टिकल से बात हो रही है तो यहाँ पर इन दो चीज़ों को इक्वेट कराएंगे। मास की बात हो रही है तो हम mole को मास से इक्वेट कराएंगे, पार्टिकल और मास की बात हो रही है तो इन दो चीज़ों को इक्वेट कराएंगे। ज़रूरी नहीं है कि आप हर दफ़ा mole के ही पीछे पड़े रहें, यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट क्वांटिटीज़ को इक्वेट कराया जा सकता है। वॉल्यूम की बात हो रही है तो वॉल्यूम को उस चीज़ से इक्वेट कराएंगे जिसके साथ उसकी बात हो रही है, ठीक है। अच्छा, बहुत आसान सी बात है कि mole होता क्या है। अगर मैं आपसे पूछूं पेयर क्या होता है तो आप कहेंगे group of two particle is called pair, बहुत बेसिक चीज़। अगर मैं आपसे पूछूं ट्रायड क्या होता है, ठीक है, जैसे पेयर का मैंने बोला, पेयर क्या कहेंगे, ग्रुप ऑफ टू को आप पेयर कहेंगे, ठीक है। अगर मैं आपसे पूछ रहा हूँ ट्रायड क्या होता है तो आप कहेंगे ग्रुप ऑफ थ्री पार्टिकल। बिल्कुल इसी तरह से mole क्या होता है, ग्रुप ऑफ Six point zero two exponent twenty three particle. इतने पार्टिकल्स के ग्रुप को हम क्या कहेंगे? mole कहेंगे। एक mole में कितने पार्टिकल हैं? इतने पार्टिकल हैं। एक पेयर में कितने पार्टिकल हैं? इतने पार्टिकल हैं। ठीक है, अगर मुझे अपनी तरफ से किसी ने कोई नंबर दिया हुआ है, सपोज 3.02 exponent 23, sorry 3.01 exponent 23, total number of particle ये हैं, बताएं कितने mole हैं, तो मैं क्या करूंगा, एक mole में जितने पार्टिकल होते हैं उससे डिवाइड करा दूंगा 6.02 एक्सपोनेंट 23 से। ये 23 से 23 कैंसिल हुआ, हमें नज़र आ रहा है ये इसका मल्टीपल है, कैंसिल हो गया वन अपॉइंट टू, मतलब क्या आ गई वैल्यू 0.5। ठीक है, तो ये हमारे पास 0.5 mole है। कैसे पता लगाया मैंने? इसकी बेसिस पे पता लगाया। Number of particles divide by Avogadro's number. एक mole में जितने पार्टिकल होते हैं उसे हम क्या कहते हैं? Avogadro's number. ये यहाँ याद रखिएगा, इसमें जितने भी मैंने डिनोमिनेटर में चीज़ें लिखी हैं ना, वो बताएगा नहीं, वो बहुत ऑब्वियस चीज़ें हैं, आपको पता होनी चाहिए। पार्टिकल की बात हो रही है तो डिवाइड कराते हैं आप एवोगैड्रोज नंबर से, जो एक mole में टोटल पार्टिकल हैं। ठीक है, ये याद रखिएगा। अगर मैं बात कर रहा हूँ तो एक mole में कितने इलेक्ट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन के mole, उसके अंदर कितने इलेक्ट्रॉन होंगे? जाहिर है इतने इलेक्ट्रॉन होंगे। ठीक है, तो ये बेसिक बेसिक चीज़ें। अब ज़रूरत क्या पड़ी कि हम पार्टिकल की बजाय इसकी डेफिनेशन को मास की तरफ लेकर आए? बहुत बेसिक सी ऑब्वियस सी बात है। आम लोगों से अगर मैं बोलूं कि भाई सपोज वाटर का आप एक mole लेकर आ जाएं मेरे पास, तो क्या वो बैठ के वाटर के मॉलिक्यूल्स काउंट करेगा? कर ही नहीं सकता वो, इतने छोटे छोटे मॉलिक्यूल्स होते हैं। ठीक है, वो कोई ऐसी क्वांटिटी में मेजर कर सकता है जो कि आसान है उसके लिए मेजर करना, मास मेजर करना लोगों के लिए आसान है। तो हमें डेफिनेशन को पार्टिकल से कन्वर्ट करके किसकी तरफ लानी पड़ी? मास की तरफ लानी पड़ी। खुद सोचो कि अगर मैं आपसे बोलूं कि दो चीज़ों का मास है, एक mole का मास जो होगा उसे हम क्या कहेंगे? molar mass. ठीक है, मास ऑफ वन mole यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, और मास ऑफ वन मॉलिक्यूल, क्या ये दोनों चीज़ें बराबर हैं? ऑब्वियसली हो ही नहीं सकती। एक mole के अंदर कितने मॉलिक्यूल होते हैं? 6.02 एक्सपोनेंट 23 मॉलिक्यूल होते हैं। इतने सारे मॉलिक्यूल्स का वजन क्या एक मॉलिक्यूल के बराबर हो सकता है? बिल्कुल भी बराबर नहीं हो सकता। ठीक है, ये याद रखिएगा। अब सपोज करें यहाँ मैं बात कर रहा हूँ वाटर की। वाटर क्या है, जो एक मॉलिक्यूल का मास होता है वो होता है 18 AMU, oxygen का 16, हाइड्रोजन का 1 मल्टीप्लाई बाय 2 कितना आ गया? 18 आ गया। वाटर का एक mole, एक मॉलिक्यूल का मास 18 AMU है। अगर मैं पता करना चाह रहा हूँ कि इतने सारे मॉलिक्यूल्स का मास, मतलब एक mole का मास कितना होगा, तो मैं क्या कराऊंगा, मल्टीप्लाई करा दूंगा 18 से, तो मुझे इतने सारे मॉलिक्यूल्स का पता चल जाएगा। 6.02 एक्सपोनेंट 23 मल्टीप्लाई बाय 18 AMU। लेकिन इससे, इससे मसला क्या होगा, मेरे पास मास आएगा AMU में, एएमयू में तो नॉर्मल लोग मेजर कर ही नहीं सकते ना, उन्हें क्या पता atomic mass यूनिट कितना बड़ा होगा, वो तो चीज़ों को ग्राम्स में, किलोग्राम्स में मेजर कर सकते हैं। लिहाजा हमें क्या करना पड़ेगा, एएमयू को कन्वर्ट करना पड़ेगा ग्राम में। तो वो क्या, किस तरीके से कन्वर्ट करेंगे हम देखें। हमारे पास वन ग्राम का जो मास होता है वो एएमयू में कितना बराबर होता है, किस चीज़ के, six point zero two exponent twenty three के बराबर होता है। अगर मैं वन ए एम यू का मास चाह रहा हूँ तो इस पूरे नंबर को ले जाके वहाँ डिवाइड कराऊंगा, तो one upon six point zero two exponent twenty three gram बराबर होगा वन ए एम यू के। ये ए एम यू की वैल्यू आ गई। इस पूरी वैल्यू को मैं यहाँ सब्सटीट्यूट कर देता हूँ, देखो क्या होगा। Six point zero two exponent twenty three वैसे ही था यहाँ पे, एटीन भी वैसे ही था। ए एम यू की जगह कितने ग्राम आ गए, one upon six point zero two exponent twenty three. Cancel कर दिया हमने इसको। ओहो, ये क्या हुआ, ये तो एटीन के बराबर आ गया, एटीन ए एम यू और एटीन ग्राम। तो क्या ये वैल्यूज़ इक्वल हैं? वैल्यूज़ इक्वल नहीं है, सिर्फ इनका जो नंबर दिखा लिखा हुआ है वो इक्वल है, इसका यूनिट डिफरेंट है। ग्राम जो है बहुत ज़्यादा अमाउंट है as compare to A M U, ठीक है। तो इसका क्या मतलब हुआ कि अगर मैं मॉलिक्यूलर मास को या फार्मूला मास को एक्सप्रेस कर दूं ग्राम्स में तो क्या मुझे सब्सटेंस के एक mole का मास मिल जाएगा? हाँ, ऑब्वियसली एक mole का मास मिल जाएगा। इसीलिए नाइन क्लास में आपने डेफिनेशन पढ़ी थी, molecular mass expressed in grams is called one mole of substance, ठीक है। टोटल मास को अगर मैं मॉलिक्यूलर सॉरी टोटल मास को अगर मैं molar mass से डिवाइड करा दूं, मतलब एक mole के मास से डिवाइड करा दूं, तो मेरे पास क्या आ जाएगा, उस चीज़ का एक mole आ जाएगा, ठीक है जी। आगे चलते हैं। अब सवाल दूसरा ये आता है कि भाई क्यों मास से हम वॉल्यूम की तरफ शिफ्ट हो गए? देखिए, मास मेजर करने का फिनोमेना बड़ा सिंपल होता है। अगर मुझे किसी भी सब्सटेंस का मास मेजर करना है, सपोज मेरे पास ये एक पेन है, इसका मास मेजर करना है, मैं क्या करूँगा, इसे वेइंग बैलेंस पे रखूँगा, ठीक है। ये वेइंग बैलेंस पे क्या करेगा, डाउनवर्ड फोर्स एक्सर्ट करेगा, क्योंकि इसका वेट है, नीचे की तरफ फोर्स एक्सर्ट कर रहा है, ठीक है, इसीलिए उसका मास मेजर हो पाएगा, क्योंकि जितनी भी हमारे पास मास मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट्स हैं वो सारे किसके प्रिंसिपल पे काम करती हैं, वेट के प्रिंसिपल पे काम करती हैं। लेकिन अगर मैं उसी मास मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट को स्पेस में ले जाऊं और वहाँ पर ले जाके मैं पेन रख दूं, क्या ये मेजर कर पाएगा? नहीं कर पाएगा, क्योंकि वहाँ पर ग्रेविटी हमारे पास उस तरह की मौजूद नहीं है जो अर्थ की ग्रेविटी होती है हमारे पास, ठीक है, लिहाजा वहाँ पे मास आएगा ही नहीं। गैस के साथ यहाँ अर्थ सरफेस पर भी वही मसला आ रहा होता है। अगर गैस की बात करूँ, क्या रूम के अंदर मैं बीच में एक वेइंग बैलेंस ले जाके रख दूँ, मुझे पता चल जाएगा कि उसके अंदर कितनी गैस है? बिल्कुल भी नहीं पता चलेगा, क्योंकि जो गैस होती है वो रैंडमली हर डायरेक्शन में फोर्स अप्लाई कर रही होती है। गैसेस का मास डायरेक्टली मेजर नहीं किया जा सकता, गैसेस की वॉल्यूम मेजर की जा सकती है, ठीक है। सपोज मैं बलून के अंदर गैस भर रहा हूँ तो मुझे उसका मास नहीं पता चलेगा डायरेक्टली, लेकिन मुझे ये पता चल जाए वो कितनी जगह घेर रहा है बलून, ठीक है, उसकी वॉल्यूम मेजर की जा सकती है, ठीक है।
तो इसी वजह से हमने वॉल्यूम को क्या बना दिया, स्टैंडर्ड बना दिया। और कंडीशन टू कंडीशन हमें पता है वॉल्यूम गैसेस की जो है एक्सपेंशन या कॉन्ट्रैक्शन की वजह से कम ज़्यादा होती है। लिहाजा हमने जब पता किया, रिसर्च की, तो हमें पता चला कि भाई स्टैंडर्ड टेम्परेचर प्रेशर मतलब 1 एटीएम प्रेशर और 0 डिग्री सेंटीग्रेड के ऊपर तमाम गैसेस का एक mole कितनी वॉल्यूम ऑक्यूपाई करेगा, 22.41 डीएम क्यूब की वॉल्यूम ऑक्यूपाई करता है। लिहाजा टोटल वॉल्यूम को अगर हम इससे डिवाइड कर दें तो हमें क्या पता चल जाएगा, नंबर ऑफ mole पता चल जाएंगे। ठीक है, तो ये बहुत बेसिक सा सवाल है, इससे रिलेटेड थोड़ी और प्रैक्टिस करते हैं, देखते हैं आगे क्या होता है। देखें, समझें, mole के न्यूमेरिकल्स या stoichiometry के न्यूमेरिकल्स के लिए ये चीज़ तो आपके दिमाग में छपी हुई होनी चाहिए, ये कौन कौन सी क्वांटिटीज़ हमारे पास पूछी जा सकती हैं। ठीक है, mole, number of particle, sorry number of particle, mass और वॉल्यूम। जैसे यहाँ पर हमारे पास किससे रिलेटेड बात हो रही है, मास निकालना है मुझे दो मोल्स ऑफ NaOH का, तो मैं किन दो चीज़ों को इक्वेट कराऊंगा, मास को और मोल्स को। ठीक है, मास मेरे पास एम लिख देना है मैंने, नीचे molar mass, molar mass NaOH का कितना आएगा, 23 प्लस 16 प्लस 1। कैलकुलेशन फास्ट होगी, डायरेक्टली 40 लिख दोगे, प्रैक्टिस ज़्यादा करोगे तो चीज़ें याद भी हो जाएंगी अक्सर। ठीक है, mole कितना लिखना है मैंने, 2। ठीक है, तो इससे क्या हो जाएगा, ये 40 जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा, मास कितना आ जाएगा मेरे पास, 80 ग्राम। अक्सर वो लोग सिंपल सिंपल चीज़ें देते हैं, मल्टीपल्स दे रहे होते हैं एक दूसरे नंबर के। ठीक है, तो आपकी कैंसिलेशन से भी बहुत सारे मसले सॉल्व हो जाएंगे। ठीक है, आगे चलते हैं, हमारे पास यहाँ पर क्या दिया हुआ है, वॉल्यूम दिया हुआ है कार्बन डाइऑक्साइड का एट एस टी पी, और उसका क्या निकालना है हमने, मास निकालना है। वॉल्यूम को मास से इक्वेट कराना पड़ेगा, मतलब मेरे पास वॉल्यूम दिया हुआ है 11.205, नीचे कितना लिखूंगा, कांस्टेंट मुझे पता है 22.41, और ऊपर मेरे पास यहाँ पर क्या आ जाएगा, मास जो कि कैलकुलेट करना है, carbon dioxide 16 multiply by 2 plus 12 कितना आ जाएगा, 44 आ जाएगा। अगर मैं गौर से देखूं तो मुझे यहाँ इसका मल्टीपल नज़र आ रहा है 2, और ये 44 ऊपर चला आएगा, ऊपर जाने से पहले ही मैं कैंसिल कर देता हूँ, 22, 22 ग्राम आ जाएगा मेरे पास। ठीक है, यूनिट का भी ख़ास ख्याल रखिएगा। अच्छा, एक और चीज़ याद रखिएगा, बहुत बेसिक चीज़ है, कभी भी 10 के मल्टीपल को कैंसिल नहीं कराइएगा, वो वैसे ही आराम से हमारे पास वैल्यूज़ को मेजर करके आसानी से आंसर दे सकता है। किस तरीके से इनकेस अगर कोई एग्जाम्पल आए इस तरह की तो देख लेंगे। आगे देखते हैं, मॉलिक्यूल्स बताने क्लोरीन के इतने मास के अंदर कितने मॉलिक्यूल्स होंगे, मतलब मैंने नंबर ऑफ पार्टिकल से इक्वेट करना है मास को, कैसे इक्वेट करें, नंबर ऑफ पार्टिकल मैंने पता करना है ना, नीचे क्या लिख दूंगा 6.02 एक्सपोनेंट 23, और यहाँ पर मेरे पास आ जाएगा मास 14.2, और क्लोरीन का 35.5 होता है, मल्टीप्लाई बाय 2 किया 71 हो गया। ठीक है, अगर गौर से देखूँ तो सिर्फ डेसिमल पॉइंट यहाँ शिफ्ट करने पे मुझे नज़र आ रहा है कि ये इसका मल्टीपल है, ये इसका डबल है, और डेसिमल पॉइंट यहाँ शिफ्ट करने की वजह से क्या आया, एक्सपोनेंट माइनस वन आया, ठीक है। अच्छा, ये जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा टू से, तो कितना हो गया twelve point zero four exponent twenty three, और ये एक्सपोनेंट माइनस वन इसमें से सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, तो हमें मॉलिक्यूल्स कितने मिल जाएंगे, twelve point zero four exponent twenty two, ठीक है। डेसिमल पॉइंट की शिफ्टिंग पर भी ख़ास ध्यान रखिएगा, कई दफ़ा वो डेसिमल पॉइंट आगे पीछे करके कंफ्यूज कर रहे होते हैं, तो आपने ये देखना है एक्सपोनेंट आ कितना रहा है उसका, ठीक है जी। आगे चलते हैं, mole का बेसिक कॉन्सेप्ट हो गया ये, इसकी प्रैक्टिस आप लोग कर लीजिएगा। मैं आप, अगर आप लोगों को सवाल चाहिए होंगे मटेरियल प्रोवाइड कर दूंगा, कमेंट से मुझे बता दीजिएगा। नेक्स्ट कॉन्सेप्ट है हमारे पास stoichiometry. Stoichiometry क्या होती है समझें। अगर मेरे पास एक बैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन है, मतलब A plus two B gives three C, मतलब ए का एक मॉलिक्यूल बी के जब दो मॉलिक्यूल से रिएक्ट कर रहा है तो मेरे पास सी के कितने मॉलिक्यूल्स प्रोड्यूस हो रहे हैं, तीन मॉलिक्यूल्स प्रोड्यूस हो रहे हैं। अच्छा, अगर ए के मेरे पास एक मॉलिक्यूल है तो बी के कितने होने चाहिए, कंप्लीट रिएक्शन करने के लिए दो होने चाहिए, और उसकी वजह से सी के कितने प्रोड्यूस होंगे, तीन प्रोड्यूस होंगे। ये रेशो हमेशा कांस्टेंट रहता है, ठीक है। इसकी वजह से फ़ायदा क्या होगा कि मुझे इक्वेशन के अंदर कोई एक चीज़ भी पता होगी, उससे बाकी सारे कंपोनेंट्स मैं निकाल सकता हूँ, बाकी सारे भले रिएक्टेंट साइड के हों या प्रोडक्ट साइड के हों। तो stoichiometry बेसिकली क्या होता है, प्रोडक्ट और रिएक्टेंट्स के दरमियान एक तरह का क्वांटिटेटिव रिलेशन होता है, क्वांटिटेटिव रिलेशन की स्टडी होती है, ठीक है, ये याद रखिएगा। और ये कौन सा रिलेशन है, मोलर रिलेशन है, ठीक है। मोल्स का एक बैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन में जो रिलेशन है उसको हम बेसिकली क्या कह रहे हैं, stoichiometry कह रहे हैं। एक चीज़ के mole पता होंगे, दूसरी चीज़ के mole निकाल सकता हूँ। सपोज मेरे पास ए के कितने mole हैं, दो mole हैं, तो बी के कितने होंगे, उसके डबल, क्योंकि यहाँ पे वन एस टू टू का रेशो आ रहा है हमारे पास, तो यहाँ पर फोर आ गया। इसी की वजह से सी में कितने होंगे, टोटल सिक्स होंगे। अच्छा, इसी तरीके से अगर मैं देख रहा हूँ कि यहाँ पर मेरे पास बी के कितने mole हैं, पाँच mole हैं सपोज, तो ए के कितने होंगे, इसके आधे, क्योंकि इसका हाफ का रिलेशन है हमारे पास, यहाँ क्या आ जाएगा टू पॉइंट फाइव। तो इस तरीके से हम ये चीज़ कर पाएंगे। लेकिन जहाँ पर कॉम्प्लिकेटेड नंबर्स होंगे वहाँ पर मेजर करना कंपैरेटिवली थोड़ा मुश्किल हो जाएगा, लिहाजा इस रिलेशन को मैं यहाँ पर अलग से इस तरह लिख देता हूँ, ठीक है। mole ओवर कोफिशिएंट, क्योंकि रियल जो हमारे पास रेशो बन रहा है वो कोफिशिएंट्स का रेशो है, वन इस टू टू, ये यहाँ पे वन इस टू टू थे और यहाँ पर क्या आ रहा है, थ्री आ रहा है, हमारे पास कोफिशिएंट्स का रेशो बन रहा है, ठीक है। mole ओवर कोफिशिएंट गिवन के और mole ओवर कोफिशिएंट रिक्वायर्ड के, ये हमारे पास ओरिजिनल स्टोशियोमेट्रिक रिलेशन है, जिसको हम क्या कहते हैं, mole mole रिलेशनशिप कहते हैं, ठीक है।
इस बेसिस पे हमने कैलकुलेशंस करनी होती हैं, कैसे करनी होती हैं वो थोड़ी देर में हम समझते हैं आगे। अब वो ज़रूरी नहीं है कि सारी की सारी चीज़ें एक रिएक्टेंट साइड की हो दूसरी प्रोडक्ट साइड की हो, इस बेसिस पर डेफिनेशन की बेसिस पे ये नहीं समझ लेना। हो सकता है दोनों की दोनों जो चीज़ें पूछी हुई हों वो रिएक्टेंट साइड की हो, या फिर हो सकता है प्रोडक्ट साइड की ही दो चीज़ें पूछ ली हों, इसमें कोई इस तरह की बंदिश मौजूद नहीं है। अच्छा, आगे चलते हैं। stoichiometry से रिलेटेड कुछ बेसिक अजम्पशंस आपने याद रखनी है, कुछ लिमिटेशंस आपने याद रखनी है। stoichiometry से रिलेटेड सवाल करने के लिए जो अजम्पशंस हम लोग कर रहे होते हैं वो बेसिकली क्या होती हैं। पहली चीज़ कि रिएक्शन कैसा है, इरिवर्सिबल है, क्योंकि रिवर्सिबल रिएक्शंस के लिए ये चीज़ अप्लाई हो ही नहीं सकती, क्योंकि इक्विलिब्रियम में होता है। उसके लिए फिर हम इक्विलिब्रियम वाले रिएक्शंस की जो कैलकुलेशन है के सी, के पी या फिर के एन, वो सारे इक्विलिब्रियम कांस्टेंट्स यूज़ करके हम कैलकुलेशन कर रहे होते हैं, ठीक है। इरिवर्सिबल रिएक्शंस के लिए हम stoichiometry यूज़ करते हैं। ये बहुत बेसिक चीज़ें, इसे याद रखिएगा, ठीक है। हो सकता है इस तरह का वो सवाल दे दें आपको, इस तरह की रिवर्सिबल रिएक्शन की इक्वेशन दे दें और पूछ लें एक चीज़ का अमाउंट और ऑप्शन दिया वो एक not possible, आपको मेजर करके आंसर भी आ रहा हो, लेकिन रियल ऑप्शन उसका क्या होगा, रिवर्सिबल रिएक्शन है तो उसका not possible वो रियल आंसर होगा उसका, ठीक है। अच्छा, दूसरी चीज़, आपने हमेशा ये सपोज करना है कि उसका रिएक्टेंट कंप्लीटली कन्वर्ट हो रहा है प्रोडक्ट में, कंप्लीट कन्वर्जन। रियलिटी में ऐसा पॉसिबल नहीं है कि रिएक्टेंट्स कंप्लीटली प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो जाएं। उसके दो रीज़न हैं। पहली चीज़ तो ये री-, ये रीज़न है कि साइड रिएक्शंस होते हैं। रिएक्शन में जब साइड रिएक्शन होगा तो प्रोडक्ट बनाने की बजाय कोई दूसरी तीसरी चीज़ ही बना लेगा। जैसे कार्बन को कंबस्ट कर रहे हैं और मैं ये रिएक्शन लिख रहा हूँ कार्बन डाइऑक्साइड, तो अजम्पशन मेरी ये होगी कि भाई कार्बन कंप्लीटली कंबस्ट होकर कार्बन डाइऑक्साइड बना रहा है, उसी लिहाज से मैं कैलकुलेशन करूँगा। लेकिन रियलिटी में ऐसा कभी नहीं होगा, वो प्रोड्यूस कार्बन मोनोऑक्साइड भी कर सकता है, ठीक है। तो ये साइड रिएक्शन होता है। साइड रिएक्शन आप कभी भी ख़त्म नहीं कर सकते, मिनिमाइज कर सकते हैं। अच्छा, इसके अलावा क्या चीज़ होती है भाई जिसकी वजह से कम्प्लीटली कन्वर्ट नहीं होता? इम्प्योरिटीज़। इम्प्योरिटीज़ अगर हैं, आपके रिएक्टेंट कम्प्लीटली प्योर नहीं है, तो जाहिर है अगर प्योर नहीं है तब भी कम्प्लीटली कन्वर्ट नहीं हो रहा होगा, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखनी है आपने। ये दो वजूहात हैं जिसकी वजह से रिएक्टेंट की प्रोडक्ट में कंप्लीट कन्वर्जन नहीं हो रही होती है, ठीक है। इन अजम्पशंस को याद रखना है, उसकी बेसिस पे हमने कैलकुलेशन करनी है। अच्छा, अगर कंप्लीटली प्रोडक्ट में कन्वर्ट नहीं हो रहा है तो हमारे पास जो कैलकुलेटेड अमाउंट होगा वो कभी भी एक्चुअल अमाउंट के बराबर नहीं आएगा। इसकी बेसिस पे एक और इंपॉर्टेंट टर्म समझ लें कि ये जो कैलकुलेटेड अमाउंट होता है वो कभी भी एक्चुअल अमाउंट के बराबर नहीं होता है जो आप stoichiometry से निकाल रहे होते हो। हमेशा जो एक्चुअल अमाउंट होगा वो कैलकुलेटेड के कंपैरिजन में कम होगा।
ठीक है, क्योंकि साइड रिएक्शन भी हो रहे होते हैं, इम्प्योरिटीज़ भी उसके अंदर मौजूद होती हैं, जिसकी वजह से जो कैलकुलेट किया है हमने तो कंप्लीट रिएक्टेंट के लिहाज से पूरा का पूरा कैलकुलेट किया है ना, लेकिन वो पूरा का पूरा प्रोडक्ट में कन्वर्ट ही नहीं हो रहा, अच्छा खासा तो वो वेस्ट हो जा रहा है साइड रिएक्शंस के अंदर या फिर इम्प्योरिटीज़ हैं जिसकी वजह से कन्वर्जन कंप्लीट नहीं हो पा रही। लिहाजा हमारे पास जो एक्चुअल अमाउंट जो प्रोड्यूस हो रहा है वो हमेशा कम आएगा। इसी की बेसिस पे हमारे पास रिएक्शन की आ, वो होती है जिसको हम कहते हैं yield ऑफ रिएक्शन, जिसको परसेंट yield के नाम से भी आप लोग याद रखिएगा। रिएक्शन की एफिशिएंसी होती है हमारे पास, ठीक है। Actual amount divided by calculated amount multiply by hundred, ये क्या आ जाएगा हमारे पास, ये किसी भी रिएक्शन की एफिशिएंसी आ जाएगी, इसे परसेंट yield कहा जाता है, ठीक है जी। अच्छा, अब ये याद रखना है आपने कि mole से रिलेटेड हमारे पास stoichiometry के हवाले से ये ये चीज़ है जो मेन stoichiometry का फॉर्मूला है, इसको हम कहते हैं mole mole रिलेशनशिप। ये ओरिजिनल फार्मूला है हमारे पास, ठीक है। सपोज कि अगर मेरे पास एल्युमिनियम का रिएक्शन हो रहा है ऑक्सीजन से और एल्युमिनियम ऑक्साइड बन रहा है A L two O three, यहाँ पर बैलेंस कर लेता हूँ मैं टू और थ्री और यहाँ पे फोर, ठीक है। ये ये भी याद रखना है कि हमेशा बैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन पर ही काम करेगी stoichiometry की जो भी कैलकुलेशन है, ठीक है। अगर बैलेंस नहीं है आंसर गलत आएंगे आपके पास, तो लिहाजा पहले चेक कर लीजिएगा कि वो इक्वेशन बैलेंस है या नहीं है। अब मैं आपसे कह रहा हूँ कि अगर मेरे पास एल्युमिनियम के पाँच mole हैं तो मुझे ये बताएं कि उससे कम्प्लीटली रिएक्ट करने के लिए ऑक्सीजन के कितने मोल्स होने चाहिए। तो ये कैसे करूँगा, देखें इस रिएक्शन के अंदर एक बात हो रही है एल्युमिनियम की, एक बात हो रही है ऑक्सीजन की, हमने इन दो चीज़ों को इक्वेट कराना है। क्या बताया मैंने यहाँ पर आपको कि नीचे हमेशा कोफिशिएंट लिखेंगे। एल्युमिनियम का कोफिशिएंट क्या आ रहा है हमारे पास, देखें फोर आ रहा है। ऑक्सीजन का कोफिशिएंट क्या आ रहा है यहाँ पे, थ्री आ रहा है, ठीक है। ऊपर हमने क्या लिखना है, mole. एल्युमिनियम के कितने mole हैं, पाँच। ऑक्सीजन के कितने mole हैं वो कैलकुलेट करेंगे, हमारे पास आ जाएंगे, ठीक है। थ्री को मल्टीप्लाई कर देते हैं, fifteen, fifteen divided by four, हमारे पास क्या आ जाएगा, ऑक्सीजन का mole आ ऑक्सीजन का mole हमारे पास यहाँ कितना बन रहा है, देखो फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व और तीन रिमाइंडर है तो सेवन फाइव आ गया हमारे पास, ये हमारे पास mole है, ठीक है जी। विदाउट कैलकुलेटर मैथमेटिक्स की प्रैक्टिस कर लीजिएगा, फ्रैक्शन रिलेटेड बहुत सिंपल सिंपल कैलकुलेशन दिए, डायरेक्ट डायरेक्ट आंसर आएंगे आपके पास, ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा, ठीक है। इन केस अगर आपने किसी बड़ी यूनिवर्सिटी के लिए ऐसी जगह पे टेस्ट देना है। आगे चलते हैं। अब समझो यहाँ पे एक ज़रूरी बात, ये तो हमारे पास mole से mole निकालने का फार्मूला है, लेकिन अगर मुझे एल्युमिनियम के mole की बजाय मास दिया हुआ है, सपोज करें कि मुझे सेम चीज़ के लिए दूसरा पेज यूज़ कर लेता हूँ मैं, कि अगर मेरे पास ये रिएक्शन है सी एच फोर कम्बस्ट हो रही है और प्रोड्यूस कर रही है कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर। बैलेंस कर लेता हूँ मैं इसको, कार्बन बैलेंस हुआ हुआ है, हाइड्रोजन के लिए टू लगा दिया, यहाँ पर ऑक्सीजन चार हो गए, टू लगा दिया, ये बैलेंस हो गई इक्वेशन। मुझे मास दिया हुआ है सी एच फोर का फोर ग्राम, और मुझसे पूछा हुआ है कि जब इस फोर ग्राम मीथेन को कम्बस्ट करेंगे तो वाटर के कितने mole प्रोड्यूस होंगे। ठीक है, तो अगर मैं मास से mole या mole से मास कैलकुलेट कर रहा हूँ तो ये क्या कहलाएगा, मास mole रिलेशनशिप या mole मास रिलेशनशिप, कोई मसला नहीं है, दोनों में से कोई सी भी नाम ले दें, एक जो भी क्वांटिटी उसका और दूसरी वाली जो क्वांटिटी उसका। ठीक है, इसके लिए क्या करूँगा, सी एच फोर की बात हो रही है और वाटर की बात हो रही है। ठीक है, रियल जो फार्मूला है हमारे पास वो किसके लिए बना हुआ है, mole के लिए बना है। पहले तो मैंने क्या लिखना है, नीचे कोफिशिएंट लिखना है। मीथेन का कोफिशिएंट हमारे पास कितना आ रहा है यहाँ पे वन, वाटर का कोफिशिएंट कितना आ रहा है टू। अच्छा, मीथेन का क्या दिया हुआ है, मास दिया हुआ है, लेकिन फार्मूला किसके लिहाज से, mole के लिहाज से। अगर मैं mole को मास में कन्वर्ट करना चाह रहा हूँ तो इक्वेट करूँगा, हमेशा याद रखिएगा मास लिखूंगा तो मैं उसे molar mass से डिवाइड कराऊंगा, मतलब फोर डिवाइडेड बाय मीथेन का molar mass कितना होगा, ट्वेल्व प्लस फोर सिक्सटीन आ गया हमारे पास। अच्छा, यहाँ पर किसकी बात हो रही है, mole की बात हो रही है, mole के नीचे कोई डिनोमिनेटर नहीं होता हमारे पास, वन होता है वहाँ पे, तो mole हमने डायरेक्टली यहाँ पर ऐसे ही लिख दिया। ठीक है, टू से कैंसिल कर दिया हमने, यहाँ पर एट हो गया, इससे कैंसिल कर दिया हमारे पास, यहाँ नीचे क्या आ गया, टू आ गया, वन अपॉइंट टू मतलब ज़ीरो पॉइंट फाइव mole हमारे पास प्रोड्यूस होंगे वाटर के। ठीक है जी, तो इतनी सिंपल कैलकुलेशन है हमारे पास, इस तरह की हो जाएगी। ये बेसिकली यहाँ पर क्या किया आपको उसके लिए ये याद रखना है कि mole हमारे पास मास ओवर molar mass के बराबर है। कभी भी मास की बात हो रही हो तो आप यहाँ पर mole की बजाय इसको इक्वेट कराएंगे। अगर वाटर की वेपर्स बन रहे हैं और उसकी वॉल्यूम की बात हो रही है तो वॉल्यूम ओवर 22.41 से भी इक्वेट करा सकते हैं। डिपेंड करता है कौन सी चीज़ दी हुई और क्या पूछा हुआ है। ठीक है, इस चीज़ को आप समझें। आगे चलते हैं। सपोज करें मेरे पास ये सवाल है, C two H six ethane है, ईथेन कम्प्लीटली कम्बस्ट हो रही है और हमारे पास क्या प्रोड्यूस हो रहा है, कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर प्रोड्यूस हो रहा है। ठीक है जी, इसको बैलेंस करने के हवाले से हम यहाँ पर देख लेते हैं, कार्बन टू यहाँ पर टू लगा देंगे, बैलेंस हो जाएगा। कार्बन यहाँ पर हमने लगा देना है थ्री, जिसकी वजह से थ्री और ये फोर सेवन हो गया। ठीक है, सेवन अपॉइंट टू, अच्छा यहाँ पर टू आ जाएगा हमारे पास, यहाँ पर हमारे पास आ जाएगा फोर और यहाँ पर हमारे पास आ जाएगा सिक्स। ठीक है, ये हमारे पास एक कम्प्लीटली बैलेंस्ड इक्वेशन है। हमारे पास सवाल इस तरह से दिया हुआ है, सपोज कि C two H six ethane का जो मास है हमारे पास फिफ्टीन ग्राम मास है और आपसे पूछा हुआ है कि at S T P carbon dioxide का कितना वॉल्यूम प्रोड्यूस होगा डी एम क्यूब में बताएं। कैसे बता सकते हैं भाई, बहुत सिंपल सी बात है। हमने यहाँ पर जिन दो चीज़ों को इक्वेट करना है उन्हें मेंशन कर लेता हूँ मैं ताकि कोई कन्फ्यूजन ना हो जाए। इथेन और कार्बन डाइऑक्साइड की बात हो रही है, ठीक है। नीचे क्या लिखेंगे हम, कोफिशिएंट लिखेंगे। इथेन का कोफिशिएंट कितना है, टू, कार्बन डाइऑक्साइड का कोफिशिएंट कितना आ रहा है, फोर। अब यहाँ पर क्या दिया है, मास दिया है। मास दिया है तो हम क्या लिखेंगे, मास ओवर molar mass, क्योंकि mole उसी के बराबर है, ओरिजिनली mole चाहिए ना मुझे, ठीक है। तो मास कितना आ गया, fifteen divide by molar mass, twelve multiply by two, twenty four plus six, thirty आ गया हमारे पास। यहाँ पर हमने क्या लिखना है, वॉल्यूम, वॉल्यूम हमारे पास वी आ गया और यहाँ पे वॉल्यूम का कोफिशिएंट क्या है, कांस्टेंट क्या है हमारे पास, twenty two point four one, देख लें twenty two point four one हमने यहाँ पे मेंशन कर दिया, ठीक है। ये चीज़ हो गई, इसके लिहाज से हमने कैंसिलेशन करनी है, सॉल्व करना है। यहाँ पर हमने कैंसिल किया, यहाँ पर हमारे पास आ गया two, two multiply by two four होता है, इसको कैंसिल करके ये वाला फोर भी हटा दिया। वॉल्यूम हमारे पास कितना आ गया, twenty two point four one हमारे पास इसका वॉल्यूम आ गया डी एम क्यूब में, ठीक है जी। इस तरह की कैलकुलेशंस होती हैं, आपने करनी होंगी। आगे चलते हैं, ठीक है। अब हम कॉन्सेप्ट को परसेंट yield से भी थोड़ा लिंक करते हैं। सपोज करें हमारे पास कार्बन है जो कि कम्बस्ट हो रहा है और कार्बन मोनोऑक्साइड बन रही है, इनकम्प्लीट कंबस्शन हो रही है मतलब इसकी, ठीक है। और सवाल ये पूछा हुआ है कि भाई हमारे पास सिक्स ग्राम कार्बन है, मास दिया हुआ है कार्बन का, और कार्बन डाइऑक्साइड जो प्रोड्यूस हो रही है वो सपोज करें कि हमारे पास कार्बन डाइऑक्साइड जो प्रोड्यूस हो रही है वो है ज़ीरो पॉइंट सेवन ग्राम, और मुझे पता करना है कि परसेंट yield क्या होगी, ठीक है। अच्छा, अब यहाँ पर जो अमाउंट दिया है ना, ये रियल अमाउंट है जो कि कंबशन के बाद प्रोड्यूस हो रहा है। इसका मतलब है कि हमने थ्योरेटिकल अमाउंट कैलकुलेट करना होगा कि इतने कार्बन की कंबशन से कितनी कार्बन मोनोऑक्साइड प्रोड्यूस हो सकती है, ठीक है। कैलकुलेट करते हैं। देखिए कार्बन से कार्बन मोनोऑक्साइड प्रोड्यूस करवाने के लिए हमने इन दोनों का स्टोइचियोमेट्रिक रिलेशन बनाना है। मास से मास कैलकुलेट कर रहे हैं। नीचे क्या करेंगे, इसके कोफिशिएंट से डिवाइड करा देंगे। कार्बन का कोफिशिएंट टू है, कार्बन मोनोऑक्साइड का कोफिशिएंट भी टू है। मास कार्बन का कितना दे रखा है, six, divide by molar mass. Carbon का molar mass कितना आ गया, ट्वेल्व आ गया, ठीक है। यहाँ पर हमारे पास मास ऑफ कार्बन मोनोऑक्साइड जो कैलकुलेट कर रहे हैं, molar mass हमारे पास कितना होगा, सिक्सटीन प्लस ट्वेल्व कितना आ गया, ट्वेंटी एट आ गया। टू से टू कैंसिल, सिक्स से कैंसिल, यहाँ पर टू आ गया, टू से ट्वेंटी एट को कैंसिल कर दिया हमने, यहाँ पर कितना आ गया हमारे पास, फोर्टीन आ गया। फोर्टीन यहाँ ले गए, फोर्टीन ग्राम हमारे पास मास आ गया कार्बन मोनोऑक्साइड का, जो कि थ्योरेटिकली प्रोड्यूस होना चाहिए, बट इन रियलिटी कितना प्रोड्यूस हो रहा है, ज़ीरो पॉइंट सेवन ग्राम। तो परसेंट yield कैलकुलेट करने के लिए क्या करते हैं, मैंने आप लोगों को बताया था कि हम परसेंटेज निकालते हैं। एक्चुअल अमाउंट जो प्रोड्यूस हो रहा है वो ज़ीरो पॉइंट सेवन है, वो ऊपर रख देना है हमने, और जो यहाँ पर थ्योरेटिकली प्रोड्यूस होना चाहिए, वो हमारे पास कितना है? फोर्टीन। इससे कैंसिल करा रहे हैं, कैंसिल किया हमने, यहाँ पर टू आ गया और ज़ीरो आ गया, ट्वेंटी आ गया, ज़ीरो से ज़ीरो कैंसिल, टू से इसको कैंसिल कर दिया हमने, फाइव परसेंट हमारे पास आ गया। मतलब ये वाला रिएक्शन कितना परसेंट हो रहा है? फाइव परसेंट हो रहा है, ठीक है। तो ये हमारे पास इस तरीके से परसेंट yield आ जाती है। आगे चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। अब नेक्स्ट टॉपिक है हमारे पास limiting reactant. देखें limiting reactant का जो कॉन्सेप्ट है ना, तमाम उन रिएक्शंस के ऊपर एप्लीकेबल होता है जिसमें कम से कम भी दो या दो से ज़्यादा रिएक्टेंट्स हों। सपोज़ हमारे पास ये है एल्युमिनियम और ऑक्सीजन का रिएक्शन हो रहा है, A L two O three बन रहा है हमारे पास, यहाँ पर चार, यहाँ पर तीन और यहाँ पर दो। ये रिएक्शन हमारे पास बैलेंस हुआ हुआ है, ठीक है। अब अगर मुझे दोनों के दोनों रिएक्टेंट्स का अमाउंट दिया हुआ है तो बेसिकली रेशो मेरे पास कितना होना चाहिए, यहाँ पे आपको रेशो नज़र आ रहा है कि चार मोल्स एल्युमिनियम जब तीन मोल्स ऑफ ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करेंगे तो दो moles of aluminium oxide produce होगा। अब सपोज करें कि यहाँ पर मैं कह रहा हूँ कि भाई मेरे पास आठ mole एल्युमिनियम है, ठीक है, और यहाँ पर मेरे पास वन पॉइंट फाइव mole ऑक्सीजन है, इन दो का रिएक्शन करवा रहे हैं, बताएं एल्युमिनियम ऑक्साइड कितना प्रोड्यूस होगा। तो मैं दोनों से किसी एक प्रोडक्ट का अमाउंट कैलकुलेट करूंगा, फिर पता चलेगा कैसे। अगर मैं एल्युमिनियम के आठ mole से इसका अमाउंट कैलकुलेट कर रहा हूँ तो देखो एल्युमिनियम और इसके दरमियान जो रिलेशन है कितना बनना चाहिए, फोर इस टू टू का रिलेशन, मतलब इसका आधा है, तो इस लिहाज से एल्युमिनियम ऑक्साइड कितना प्रोड्यूस होना चाहिए, चार mole प्रोड्यूस होना चाहिए। अच्छा, वहीं पर अगर मैं इससे एल्युमिनियम ऑक्साइड का रिलेशन चेक करूं, यहाँ पे थ्री इस टू टू का रिलेशन है, मैंने इसको आधा कर दिया तो ये टू भी आधा हो जाना चाहिए, तो ये कितना हो जाना चाहिए, वन mole प्रोड्यूस होना चाहिए, ठीक है। तो ये हमारे पास एक्चुअल कॉन्सेप्ट बन रहा है यहाँ पे। मुझे बताएं अब रियलिटी में कौन सा वाला अमाउंट होगा एल्युमिनियम ऑक्साइड का, ठीक है। यहाँ पर हमारे पास एल्युमिनियम जो है चार mole एल्युमिनियम ऑक्साइड प्रोड्यूस कर रहा है जो कि ज़्यादा अमाउंट है, और ऑक्सीजन जो है एक mole एल्युमिनियम ऑक्साइड प्रोड्यूस कर रहा है जो कि कम अमाउंट है। इन रियलिटी जो कम अमाउंट प्रोड्यूस हो रहा होगा वही स्टोइचियोमेट्रिकली करेक्ट अमाउंट होगा, ठीक है, क्योंकि ऑक्सीजन पहले कंज्यूम हो जाएगा, पहले ख़त्म हो जाएगा, और ख़त्म होने के बाद एक्सेस अमाउंट ऑफ एल्युमिनियम से रिएक्शन करने के लिए कोई कुछ भी ऑक्सीजन नहीं बचा होगा, ठीक है। तो जैसे ही आपका जो अमाउंट ऑफ सब्सटेंस पहले कंज्यूम होता है रिएक्शन स्टॉप कर देता है, ठीक है।
ये इसकी मास या mole की बेसिस पे नहीं होगा, बल्कि कौन सा सब्सटेंस, कौन सा रिएक्टेंट कम अमाउंट ऑफ प्रोडक्ट प्रोड्यूस कर रहा है उस पर डिपेंड कर रहा होगा, ठीक है। तो जब भी आप limiting reactant की बात करते हैं तो दोनों रिएक्टेंट्स या कितने भी रिएक्टेंट्स दिए हों उनके मासेस से आप किसी भी एक प्रोडक्ट को कैलकुलेट कर लेंगे, ठीक है। जो उस प्रोडक्ट का कम अमाउंट प्रोड्यूस कर रहा होगा सबसे कम, वो वाला limiting reactant होगा। यहाँ पर सबसे कम अमाउंट कौन प्रोड्यूस कर रहा है? ऑक्सीजन। तो ऑक्सीजन हमारे पास क्या है? Limiting reactant. एल्युमिनियम क्या कहलाएगा फिर? एल्युमिनियम जाहिर है एक्सेस में बच जाएगा अनरिएक्टेड फॉर्म में, तो ये क्या कहलाएगा? एक्सेस रिएक्टेंट कहलाएगा, ठीक है। limiting reactant के सवाल किस तरह के हो सकते हैं देखते हैं हम। देखिए limiting reactant से रिलेटेड ये सारी चीज़ें पूछी जा सकती हैं। सपोज करें यहाँ सवाल में मुझे दिया हुआ है कि चार ग्राम ऑक्सीजन ने जब रिएक्ट किया चार ग्राम मीथेन से, तो बताएं एक्सेस रिएक्टेंट क्या होगा, limiting reactant कौन सा वाला होगा, ठीक है, और वाटर कितना प्रोड्यूस होगा और एक्सेस रिएक्टेंट का कितना अमाउंट बचेगा आफ्टर रिएक्शन। ये सारी चीज़ें पूछी जा सकती हैं जो कि बहुत बेसिक चीज़ें, कैसे कैलकुलेट करेंगे समझें। अब मेरे पास दो रिएक्टेंट और दोनों का अमाउंट दिया हुआ है, ठीक है, दोनों से किसी एक आसान प्रोडक्ट को कैलकुलेट कर लेंगे अगर मुझे सिर्फ एक्सेस या limiting reactant पूछा हुआ है। आसान वाला जाहिर है इन दोनों में वाटर है। अगर तो सिर्फ लिमिटिंग या एक्सेस रिएक्टेंट का नहीं पूछा होता, किसी स्पेसिफिक प्रोडक्ट का पूछा होता, तो ऑब्वियसली हमें सिर्फ उस स्पेसिफिक प्रोडक्ट का ही कैलकुलेट करना होगा। अगर नहीं पूछा हुआ किसी स्पेसिफिक प्रोडक्ट का तो सिर्फ mole कैलकुलेट करना। यहाँ पर मास की बात हुई हुई है तो हम मास ही कैलकुलेट करेंगे, ठीक है। सबसे पहले तो हम मीथेन से कैलकुलेट करते हैं, मीथेन से वाटर का मास कैसे कैलकुलेट करेंगे। मास ऑफ वाटर कैलकुलेट करने जा रहे हैं, मीथेन का मास हमें दिया हुआ है यहाँ सवाल में फोर दिया हुआ है, ठीक है। नीचे हमारे पास क्या आ जाएगा, वाटर का कोफिशिएंट टू, मीथेन का coefficient one, molar mass methane का आ जाएगा twelve plus four sixteen, water का कितना आ जाएगा एटीन। कैंसिलेशन कर दी हमने, यहाँ पर एट हो गया, इससे कैंसिल हो गया, हमारे पास टू आ गया, ये टू एट से कैंसिल हो गया, नाइन हो गया, नाइन ऊपर चला जाएगा, नाइन ग्राम हमारे पास मास आ रहा है वाटर का, थ्रू मीथेन आ रहा है। लेकिन क्या ये लिमिटिंग है या नहीं ऐसे पता नहीं चलेगा, हमने दूसरा वाला भी कैलकुलेट करना है। ऑक्सीजन से पता करते हैं, देखते हैं ऑक्सीजन से कितना कैलकुलेट हो रहा है वाटर का मास। ऑक्सीजन का अमाउंट भी हमें कितना दिया है, फोर ग्राम दिया है। मोलर, नीचे हमारे पास ऑक्सीजन का molar mass आ जाएगा थर्टी टू, कोफिशिएंट कितना ऑक्सीजन का देखें टू है यहाँ पे। वाटर के कोफिशिएंट की बात करते हैं, वाटर का कोफिशिएंट भी टू है। वाटर का मास कैलकुलेट करना है एटीन हमारे पास वाटर का molar mass है, ठीक है। कैसे कैंसिलेशन होगी, फोर से कैंसिल करा, यहाँ पर एट आ गया हमारे पास, और इस टू से इस टू को कैंसिल कर दिया, ठीक है। ये एटीन हमारे पास चला गया ऊपर। एटीन को जब फोर से कैंसिल करेंगे सॉरी एटीन को एट से कैंसिल करेंगे, यहाँ फोर आ जाएगा या नाइन आ जाएगा। तो nine upon four, nine upon four कितना आ गया, one point sorry two point two five आ जाएगा हमारे पास ग्राम। ये हमारे पास वाटर का मास ऑक्सीजन से पता चल रहा है। तो कम अमाउंट ऑफ मास किससे आ रहा है, ऑक्सीजन से आ रहा है, लिहाजा limiting reactant क्या होगा, ऑक्सीजन। एक्सेस रिएक्टेंट कौन सा होगा, मीथेन। ठीक है जी। तो वाटर का असली अमाउंट ऑफ मास कौन सा होगा जो कम आ रहा है, वो रियल अमाउंट होगा two point two five gram. Amount of excess reactant कैसे पता चलेगा, पहली चीज़ तो ये, अगर सवाल में स्पेसिफाई किया हुआ है कि कौन से आ, किस तरह का अमाउंट है, हो सकता है वो पूछ ले number of molecules, number of moles या वॉल्यूम पूछ ले, ठीक है, यहाँ पर स्पेसिफाई नहीं किया हुआ। खैर स्पेसिफिकली हम यहाँ पर बात कर लेते हैं कि सपोज करें एक्सेस रिएक्टेंट का वो पूछ रहा है कि मास कितना होगा। एक्सेस रिएक्टेंट हमें पता चल गया मीथेन है, तो जो जो भी हमारे पास limiting reactant है उससे हम एक्सेस रिएक्टेंट का मास कैलकुलेट करेंगे। वो मास जो हमारे पास एक्सेस रिएक्टेंट का आएगा वो वो मास होगा जो कि रिएक्शन में कंज्यूम हुआ है, और जो गिवन मास है जब मैं उससे सब्ट्रैक्ट करूंगा कंज्यूम्ड अमाउंट ऑफ मास को, तो मेरे पास वो मास आ जाएगा जितना बाकी बच गया है। ठीक है, कैलकुलेट करते हैं। देखें ऑक्सीजन से हमने सी एच फोर का मास कैलकुलेट करना है, ऑक्सीजन क्योंकि limiting reactant है, मास ऑक्सीजन का फोर रख दिया, मास मीथेन का कैलकुलेट करना है। कोफिशिएंट हमारे पास ऑक्सीजन का आ जाएगा टू, मीथेन का वन आ जाएगा, मीथेन का molar mass नीचे रख देंगे फोर, और यहाँ पर थर्टी टू हमने इसका मास रख दिया है। कैंसिलेशन करते हैं, फोर से कैंसिल हुआ ये एट आ गया, एट सिक्सटीन से कैंसिल हुआ टू आ गया, टू से टू कैंसिल हुआ, यहाँ पर कुछ भी नहीं बचा। ठीक है जी, तो हमारे पास मास कितना आ गया मीथेन का, वन ग्राम, ये हमारे पास इसका मास आ रहा है। ठीक है, एक दफ़ा फिर देख लेते हैं। ठीक है, सही है, ठीक है, हो गई ये सारी कैलकुलेशन। वन ग्राम हमारे पास मीथेन का मास है जो कि कंज्यूम हुआ है। अब कितना एक्सेस में बचा होगा वो कैसे पता चलेगा, देखें टोटल हमें दिया हुआ कितना था फोर ग्राम, जिसमें से वन ग्राम कंज्यूम हुआ है, तो एक्सेस हमारे पास कितना बचेगा, फोर माइनस वन, हमने इस तरीके से निकाल लिया, थ्री ग्राम हमारे पास मीथेन का या जो एक्सेस रिएक्टेंट है उसका मास बचा हुआ होगा। क्लियर हो गई ये बात। आगे चलते हैं नेक्स्ट कॉन्सेप्ट की तरफ, नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। अच्छा, stoichiometry को और कहाँ कहाँ यूटिलाइज़ किया जा सकता है, इस पर भी थोड़ी नज़र डालें। देखें, सपोज़ करें कि मेरे पास ये मास दिया हुआ है सी ओ टू का, सपोज़ हमारे पास मास है Four gram. Four gram C O two है मेरे पास, मास दिया हुआ है। इस four gram C O two के अंदर कार्बन कितना होगा, कार्बन कितने ग्राम मौजूद होगा, इस कंपाउंड के अंदर उसके एक एलिमेंट का मास पूछा हुआ है। तो ये कैसे करेंगे, इससे भी रिलेटेड चीज़ को ज़रा समझें। देखिए हमारे पास यहाँ पर कार्बन और सी ओ टू की बात हो रही है। सी ओ टू का जो mole है यहाँ पर हमने वन कंसिडर करना है, वन हमने नीचे रख दिया, मास हमारे पास आ गया फोर, molar mass हमने नीचे लिख देना है फोर्टी फोर। कार्बन का मास हमने कैलकुलेट करना है यहाँ पे, कार्बन का इसके अंदर कोई कोफिशिएंट आ रहा है, नहीं आ रहा, अगर आ रहा होता तो यहाँ नीचे हम वो लिख देते हैं। खैर molar mass इसका हमारे पास आ जाएगा ट्वेल्व। इसकी बेसिस पे हमने सॉल्व करना होगा, सिंप्लीफाई करके आंसर देना होगा, ठीक है। यहाँ पर इसको कैंसिल करा लिया इलेवन और हमारे पास क्या आ गया, कार्बन का मास ट्वेल्व अपॉन इलेवन, ठीक है। इस बेसिस पर हमने सॉल्व करना है, जो कि हमारे पास कितना आ रहा होगा, one point zero nine something, ठीक है जी। इस तरीके से हो जाएगा, सॉरी ज़ीरो वन, ठीक है, ये इस तरीके से हमारे पास सॉल्व हो जाएगा। इसी तरीके से अगर मैं आपसे कह रहा हूँ कि भाई मेरे पास वाटर है और वाटर के मेरे पास हैं suppose nine gram, nine gram water के अंदर मैं आपसे पूछ रहा हूँ हाइड्रोजन कितने ग्राम होगा, मास ऑफ हाइड्रोजन, ठीक है। तो इसके लिए भी आपने यही करना होगा, वाटर का मास हमने यहाँ रख देना है नाइन ग्राम, वाटर का अपना कोफिशिएंट वन रखना है, उसके अंदर जो एलिमेंट है उसका मास हम मेजर करने जा रहे हैं, उसका कोफिशिएंट क्या आ रहा है यहाँ पे, हाइड्रोजन का टू आ रहा है, ये एटॉमिसिटी भी कहलाएगी, वाटर के अंदर हाइड्रोजन की एटॉमिसिटी टू है, हाइड्रोजन का अपना molar mass क्या होगा, वन होगा, ठीक है। यहाँ पर हमने वाटर का molar mass लिख लेना है एटीन, कैंसिलेशन कराई, यहाँ पर टू आ गया, टू से टू कैंसिल हो गया, हमारे पास मास ऑफ हाइड्रोजन कितना आ गया, वाटर के नाइन ग्राम के अंदर वन ग्राम आ गया, ठीक है। इसी तरीके से इसको देखें, ये तो बहुत सिंपल है, थोड़े कॉम्प्लिकेटेड सब्सटेंसेस के अंदर देखते हैं। C six H twelve O six, glucose की बात करते हैं। ग्लूकोज के अंदर सपोज मेरे पास एटीन ग्राम ग्लूकोज है, एटीन ग्राम ग्लूकोज के अंदर मैं पूछ रहा हूँ कि इसका ऑक्सीजन का मास क्या होगा। बहुत सिंपल सा सवाल है, देखें कैसे कैलकुलेट करेंगे हम। ऑक्सीजन और C six H twelve O six, यहाँ पर हमने मास लिख देना है इसका, जो कि एटीन दिया हुआ है, नीचे molar mass हमने इसका रखना है। इन दी एंड आप molar mass निकालेंगे किस तरीके से, twelve multiply by six seventy two आ गया, प्लस ट्वेल्व आ गया, फिर हमारे पास सिक्सटीन इंटू सिक्स ये हमारे पास आ जाएगा सपोज Sixteen into ninety ninety six आ जाएगा। ठीक है, तो ये 96 हमारे पास आ गया। इन दी एंड ऐड करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, 180 आ जाएगा। ठीक है, यहाँ 180 लिख दिया हमने। ऑक्सीजन के लिए हमने कैलकुलेट करना है कि मास कितना होगा 18 ग्राम के अंदर। तो हमने यहाँ पर क्या लिख देना ऑक्सीजन के केस में, 16 उसका molar mass है। नीचे हमने इसके कोफिशिएंट लिखने हैं, कितना है कोफिशिएंट, 6 है। ठीक है, इस बेसिस पे हमने कैलकुलेट करना है। इसको कैंसिल करा देंगे, नीचे 10 रह जाएगा और 16 इंटू सिक्स क्या हो जाएगा, ये 96 बन जाएगा, 96 ऊपर चला गया और नीचे 10 है एज़ यूजुअल जो यहाँ पर था रह गया था। इसकी बेसिस पे हमारे पास कितना मास आ गया, 18 ग्राम के अंदर 9.6 ग्राम ऑक्सीजन मौजूद है। ठीक है, इस तरीके से किसी भी केमिकल कंपाउंड के अंदर उसके किसी एक एलिमेंट का मास भी कैलकुलेट कर सकते हैं, क्योंकि जब आप उस टॉपिक पर आएंगे एम्पेरिकल और molecular formula, तो आपने देखा होगा कंबशन एनालिसिस के अंदर आपको कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर का मास दिया होता है और उस सब्सटेंस का मास पूछा हुआ होता है। एलिमेंट्स का मास निकालना लिहाजा ज़रूरी है, ये आपको पता होना चाहिए। आगे चलते हैं नेक्स्ट कॉन्सेप्ट की तरफ। नेक्स्ट टॉपिक है हमारे पास एम्पेरिकल और molecular formula. इसको बड़े गौर से समझिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है empirical formula और molecular formula. Molecular formula basically क्या बताता है, सपोज करें एग्जांपल ले लेते हैं हम ग्लूकोज की, C six H twelve O six. ठीक है, ये ग्लूकोज का एक मॉलिक्यूल है। इस मॉलिक्यूल के अंदर कार्बन के कितने एटम्स हैं, ट्वेल्व, सॉरी कार्बन के सिक्स हैं, हाइड्रोजन के कितने हैं ट्वेल्व, ऑक्सीजन के कितने सिक्स हैं। तो हर एलिमेंट के एक्चुअल नंबर ऑफ एटम हमें किससे पता चल रहे हैं, molecular formula से। तो molecular formula क्या बताता है, actual number of atoms of each element. ठीक है, ये हमें इससे पता चल रहा होता है। लेकिन अगर मैं इन सारे के सारे एटम्स का एटॉमिक रेशो निकालूं तो मैं देखूंगा कि ये सारे नंबर कौन से बड़े से बड़े नंबर से डिवाइड हो सकते हैं। सिक्स से डिवाइड हो सकते हैं, तो सबको सिक्स से डिवाइड करा देते हैं। क्या आ जाएगा हमारे पास, एक कार्बन बचेगा, वन लिखने की ज़रूरत नहीं है। ट्वेल्व को सिक्स से डिवाइड किया टू आ गया, ऑक्सीजन के सिक्स को सिक्स से डिवाइड किया वन आ गया, तो ये हमारे पास आ गया। ये क्या आया मेरे पास, ये वो फार्मूला है जो तमाम एलिमेंट्स का सिंपलेस्ट एटॉमिक रेशो बताता है। एटॉमिक रेशो ऑफ एलिमेंट्स बता रहा होता है। इसमें हमें ये नहीं पता चलता कि उस पर्टिकुलर एलिमेंट के कितने एटम्स मौजूद हैं उस मॉलिक्यूल के अंदर, हमें सिर्फ उसके एटम्स का रेशो पता चलता है। ठीक है, अगर मैं एम्पेरिकल से मॉलिक्यूलर में ले जाना चाह रहा हूँ तो क्या करूँगा, जिस नंबर से डिवाइड किया उसी से दोबारा मल्टीप्लाई करा दूंगा। तो क्या मैं ये कह सकता हूँ कि जो molecular formula है एक तरह से वो empirical formula का इंटीग्रल मल्टीपल है? हाँ बिल्कुल कहा जा सकता है। मतलब मैं इससे उस पर्टिकुलर नंबर को मल्टीप्लाई करूंगा तो वापस से वो किस में कन्वर्ट हो जाएगा, molecular formula में कन्वर्ट हो जाएगा। तो ये हमारे पास बेसिक सा फार्मूला आ गया, इसको याद रखिएगा। empirical formula जब पता कर लेते हैं तो उस स्पेसिफिक नंबर से मल्टीप्लाई करके molecular formula भी निकाला जाता है, ठीक है, ये याद रखिएगा। अब ज़रूरी नहीं है कि वो हर दफ़ा स्पेसिफिक नंबर कोई इस तरह से एग्जिस्ट करे। सपोज करो कि मैं वाटर की बात कर रहा हूँ, तो वाटर के अंदर मैं कौन से नंबर से इन दोनों को डिवाइड करा सकता हूँ? यहाँ पे वन है, यहाँ पे टू है, तो जाहिर सी बात है इसके अंदर वन मज़ीद डिवाइड तो हो नहीं सकता, टू अगर डिवाइड होगा तो वो वन को डिवाइड नहीं कर पाएगा, लिहाजा हमने किस नंबर को कंसिडर कर लेना है, वन। तो एन की वैल्यू यहाँ क्या आ रही है, वन। अगर मैं एच टू ओ टू की बात कर रहा हूँ, हाइड्रोजन परऑक्साइड की, इसमें हमारे पास क्या होगा, टू। तो इसका molecular formula भी यही है, empirical formula भी यही है। इसका molecular formula हाइड्रोजन परऑक्साइड का ये है, empirical formula क्या है, एच ओ। इसी तरीके से इसको देखते हैं। अगर ये याद रखना, अगर एन की वैल्यू हमारे पास वन आ गई तो एम्पेरिकल और molecular formula सेम होगा, ठीक है। इसको देख लेते हैं, सी फोर एच टेन, इसके एन की वैल्यू क्या है, कौन से बड़े से बड़े नंबर से हम दोनों को डिवाइड करा सकते हैं, फोर से या टेन से? ऑब्वियसली टू से डिवाइड कराएंगे। टू से डिवाइड कर दिया तो क्या हो गया, सी टू एच फाइव हो गया। मज़ीद कोई नंबर ऐसा नहीं है जो कि दोनों को डिवाइड कर सके, ठीक है। तो एन की वैल्यू यहाँ पर टू आ गई और ये हमारे पास क्या आ गया, सिंपलेस्ट फार्मूला आ गया इसका। और देखते हैं C six H six, six से डिवाइड होगा, सिक्स हमारे पास वो नंबर है, सी एच आ गया, ठीक है। ये याद रखना, बहुत सारे डिफरेंट कंपाउंड्स का empirical formula सेम हो सकता है, जैसे कि सी टू एच टू, ये बेंजीन था हमारे पास, ये इथाइन है, इसके एन की वैल्यू हमारे पास टू है, लेकिन empirical formula हमारे पास सेम आ रहा है, ठीक है। molecular formula डिफरेंट है, empirical formula सेम है, ठीक है। तो ये वाला फार्मूला आपने याद रखना है, ठीक है। अब किस तरह से इससे रिलेटेड क्वेश्चंस को हमने सॉल्व करना है गिवन डाटा के मुताबिक, ये भी ज़रा समझ लेते हैं, देखते हैं। देखें, empirical formula कैलकुलेट करने से के लिए हमारे पास सबसे पहला जो स्टेप होता है वो क्या होता है, एलिमेंट डिटेक्शन। एलिमेंट डिटेक्शन, ठीक है। हमारे पास ज़मीन से कोई अननोन कंपाउंड डिस्कवर हुआ तो सबसे पहली चीज़ तो हमें यही पता करनी होगी ना कि उसके अंदर कौन-कौन से एलिमेंट्स हैं। अब क्या एलिमेंट डिटेक्शन एक क्वांटिटेटिव एनालिसिस है या क्वालिटेटिव एनालिसिस है? मुझे सिर्फ ये पता करना है पहले कि कौन से एलिमेंट्स हैं, तो ये क्या कहलाएगा, क्वालिटेटिव एनालिसिस कहलाएगा, जिसमें हम सिर्फ एलिमेंट्स को डिटेक्ट कर रहे हैं। एक दफ़ा एलिमेंट्स पता चल गए हमें तो फिर हम नेक्स्ट स्टेप की तरफ जाएंगे। अब क्या पता करेंगे, मास ऑफ ईच एलिमेंट।
मास ऑफ एलिमेंट हमने डिटेक्ट करना है। ये क्या होगा? ये एक तरह का क्वांटिटेटिव एनालिसिस होगा। ये दो चीज़ें प्रैक्टिकली परफॉर्म की जाती हैं, फिर बाकी सारी जो चीज़ें होती हैं वो मैथमेटिकली करने वाली होती हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें अब आपने करनी है। अब यहाँ पर हमारे पास थर्ड स्टेप में क्या आ जाएगा? Percent composition. Percent composition क्या होती है? किसी भी कंपाउंड के अंदर कोई एक स्पेसिफिक एलिमेंट कितना परसेंट मौजूद है वो पता करने के लिए हमने उसकी परसेंट कंपोजिशन पता करनी होती है, वो परसेंट कंपोजिशन कहलाती है, ठीक है। Mass of element divided by mass of compound multiply by hundred, ये हमारे पास फॉर्मूला है। जितने भी एलिमेंट्स हमें पता चल जाएंगे और उनके मास पता चल जाएंगे तो हमने क्या करना है, सबकी परसेंट कॉम्पोजिशन निकालनी है। कैसे निकालनी है थोड़ी देर में देख लेते हैं। आगे चलते हैं। एक दफ़ा सारे एलिमेंट्स की परसेंट कॉम्पोजिशन भी पता चल गई तो फिर हम लेकर आएंगे mole रेशो की तरफ। Mole ratio of each element कैसे निकालेंगे mole रेशो? इसका सिंपल सा तरीका है, हमने परसेंट कॉम्पोजिशन को, उस एलिमेंट की परसेंट कॉम्पोजिशन को डिवाइड करा देना है किससे, उसके Atomic mass से। Atomic mass से जब हम डिवाइड करा देंगे तो हमारे पास ये चीज़ क्या आ जाएगी, mole रेशो आ जाएगा, ठीक है। इसी तरीके से फिर जब हमने सारे एलिमेंट्स का mole रेशो निकाल लिया तो हम देखेंगे सबसे छोटा वाला mole रेशो क्या है। जो सबसे छोटा mole रेशो होगा उसको हमने सारे के सारे mole रेशो से डिवाइड करा देना, वो हमें क्या दे देगा, सिंपलेस्ट रेशो ऑफ एलिमेंट, ठीक है जी। सिंपलेस्ट रेशो निकालने का क्या तरीका है कि mole रेशो को हमने डिवाइड कराया लीस्ट mole रेशो से, उन सारे mole रेशोज में जो सबसे छोटी वैल्यू आ रही थी उससे डिवाइड कराएंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, सिंपलेस्ट रेशो मिल जाएगा। उसी सिंपलेस्ट रेशो को हम क्या कहेंगे, empirical formula कहेंगे, ठीक है। ये empirical formula करने, कैलकुलेट करने के कुछ इंपॉर्टेंट मेथड्स हैं, ठीक है जी। अब इससे रिलेटेड सबसे पहले तो परसेंट कॉम्पोजिशन को मैं थोड़ा एक्सप्लेन कर देता हूँ अलग से भी, क्योंकि अक्सर इससे रिलेटेड डिफरेंट क्वेश्चंस आ जाते हैं जो कि empirical formula से थोड़े हटके होते हैं। सपोज करें मैग्नीशियम ऑक्साइड हमें दिया हुआ है फार्मूला, मुझे बोला जा रहा है कि भाई मैग्नीशियम ऑक्साइड के अंदर मैग्नीशियम कितना परसेंट मौजूद है, बाय मास पूछा जाता है ये हमेशा, ये याद रखना, परसेंट कॉम्पोजिशन हमेशा बाय मास होती है। तो क्या करूँगा, इसके अंदर मैग्नीशियम का मास लिखूंगा। मैग्नीशियम का मास कितना होता है, अब जाहिर है मुझे अमाउंट ऑफ सब्सटेंस तो दिया हुआ नहीं है, मुझे एग्जैक्ट बताया हुआ है कंपाउंड है कौन सा, तो मुझे इसमें मसले की बात नहीं होगी, ठीक है। मैग्नीशियम का मास कितना होता है, ट्वेंटी फोर होता है, एक ही मैग्नीशियम इसमें नज़र आ रहा है मुझे, एक से ज़्यादा नहीं आ रहा, वरना मैं मल्टीप्लाई करा था जितनी भी एटॉमिसिटी है, ठीक है। Divided by mass of compound, magnesium का ट्वेंटी फोर है, ऑक्सीजन का सिक्सटीन है, ऐड कर लिया फोर्टी आ गया हमारे पास, मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड, कैंसिल कर दिया ज़ीरो से ज़ीरो को, फोर से इसको कैंसिल कर दिया सिक्स, ये आ गया हमारे पास sixty percent. Sixty percent magnesium मौजूद है, ऑक्सीजन कितना परसेंट होगा, ऑब्वियस सी बात है हमारे पास फोर्टी परसेंट होगा। अगर बाइनरी कंपाउंड है तो कोई मसला नहीं है, एक एलिमेंट की परसेंटेज निकाल ली, दूसरे की आप हंड्रेड से माइनस करके पता कर सकते हो, अलग से उसको कैलकुलेट करने मत बैठ जाना, ठीक है। इसी तरीके से और देख लें, मीथेन की बात करता हूँ मैं, C H four carbon dioxide, sorry C H four के अंदर कार्बन की हमने परसेंटेज निकालनी है। ट्वेल्व हमारे पास कार्बन का मास है, टोटल मास हमारे पास आ रहा है सिक्सटीन मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड, इसको कैंसिल कर दिया हमने फोर से, थ्री और नीचे थ्री से कैंसिल, हाँ फोर से कैंसिल कर दिया हमने, फोर से हंड्रेड को कैंसिल करेंगे ट्वेंटी फाइव आ जाएगा, और ट्वेंटी फाइव को थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे सेवेंटी फाइव परसेंट कार्बन आ रहा है हमारे पास। हाइड्रोजन कितना परसेंट होगा, ट्वेंटी फाइव परसेंट होगा, ठीक है। इसी तरीके से हम और देख लेते हैं, देखें सल्फर ट्राइऑक्साइड है, इसमें मुझे ऑक्सीजन की परसेंटेज सपोज कैलकुलेट करनी है। ऑक्सीजन का मास होता है सिक्सटीन, कितने ऑक्सीजन है थ्री, ये आ गया हमारे पास, टोटल मास से डिवाइड कराएंगे, sixteen into three forty eight होता है, forty eight plus thirty two हमारे पास आ जाएगा, ये आ जाएगा तकरीबन एटी आ जाएगा, ठीक है, मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड, ठीक है। किस तरीके से हमने इसको सॉल्व करना है देखें, ऊपर आ जाएगा हमारे पास फोर्टी एट, नीचे आ रहा है हमारे पास एटी मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड, ज़ीरो से ज़ीरो को कैंसिल कर दिया हमने, उसके बाद एट से कैंसिल करेंगे, एट सिक्स ज़ा forty eight, six multiply by ten, sixty percent आ गया हमारे पास, ये आंसर है। ऑक्सीजन सिक्सटी परसेंट है तो सल्फर कितना परसेंट होगा, फोर्टी परसेंट होगा। ये बहुत बेसिक सी चीज़ है, लेकिन इसके अंदर किस तरह से डाटा दिया जाता है इसको ज़रा समझें। अच्छा अच्छा एक और बात बहुत ज़रूरी है, आप परसेंट कंपोजिशन वाले स्टेप को स्किप भी कर सकते हैं। अगर तो परसेंट कंपोजिशन नहीं पूछी हुई, सिर्फ और सिर्फ empirical formula दिया हुआ है, empirical formula पूछा हुआ है और मास दिए हुए हैं, तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। आप यहाँ परसेंट कंपोजिशन की बजाय तमाम एलिमेंट्स के मासेस को भी अगर ATOMIC mass से डिवाइड करा देंगे ना, तो भी हमारे पास सेम मेथड से ये चीज़ हो जाएगी। एग्जाम्पल भी दे देता हूँ मैं थोड़ी देर में। देखें, सपोज करें मेरे पास एक हाइड्रोकार्बन का सैंपल है, hydrocarbon sample of suppose fifteen gram, ठीक है, which contains carbon. Carbon उसमें कितना ग्राम है, सपोज करें कार्बन उसमें है ट्वेल्व ग्राम, ठीक है, ये डाटा है। अब आपको कुछ बेसिक चीज़ें पता होनी चाहिए। हाइड्रोकार्बन की जब भी बात हो रही है तो इसका मतलब सिर्फ कौन से एलिमेंट है, कार्बन और हाइड्रोजन। कौन कौन से एलिमेंट हैं, कार्बन और हाइड्रोजन। मासेस हमें पता है बिल्कुल, कार्बन का मास कितना है ट्वेल्व, हाइड्रोजन का मास तो दिया हुआ ही नहीं है, कैसे निकालूं भाई। सैंपल का मास हमारे पास फिफ्टीन है तो बाकी कितना होगा, ट्वेल्व माइनस कर देंगे अगर उसमें से थ्री हमारे पास क्या होगा, हाइड्रोजन का मास। मास पता है हमें। नेक्स्ट स्टेप क्या है, परसेंट कॉम्पोजिशन। परसेंट कॉम्पोजिशन कैसे निकालें, देखें twelve divided by total mass, fifteen divide by fifteen multiply by hundred, ठीक है जी, इस तरह से परसेंट कॉम्पोजिशन निकाली जाती है। मेनली मैं आपको यही यहाँ पे समझाऊंगा कि आप कैंसिलेशन या फ़ौरन फ़ौरन इसे सॉल्व नहीं करें, क्योंकि आगे जाके ये चीज़ वैसे ही कैंसिल आउट हो जाती है काफ़ी सारे केसेस में, ठीक है। कैंसिलेशन करनी है तो भी कर देते हैं हम यहाँ पे, इसको थ्री से कैंसिल कर देते हैं, यहाँ फोर आ जाएगा, यहाँ पर हमारे पास फाइव आ जाएगा, फाइव से हंड्रेड को कैंसिल किया ट्वेंटी आ जाएगा, ट्वेंटी मल्टीप्लाई बाय फोर कितना आ जाएगा, एटी परसेंट आ जाएगा ये। और इसी तरह से यहाँ पर देखते हैं हमारे पास अगर ये एटी परसेंट आ गया, कॉमन सेंस का इस्तेमाल करेंगे थोड़ा, ट्वेंटी परसेंट आ गया हमारे पास, परसेंट कंपोजिशन हमें पता चल गई। नेक्स्ट स्टेप क्या है हमारे पास, mole रेशो। किससे डिवाइड कराते हैं हम परसेंट कंपोजिशन को, atomic mass से। ATOMIC mass ट्वेल्व होता है, हाइड्रोजन का ATOMIc mass वन होता है, डिवाइड करा दिया। आप देखो ज़्यादा छोटी वैल्यू किसकी आएगी, ये वन से डिवाइड हो रहा है ट्वेंटी ही रहेगा, लेकिन एटी के बारह इससे करेंगे तो बहुत छोटे छोटे हो जाएंगे, ठीक है। तो ये सबसे छोटा mole रेशो है। क्या करूं, सिंपलेस्ट रेशो निकालने के लिए मैं इसको सभी से डिवाइड कर देता हूँ, ठीक है। मतलब इसको अपने आप से भी डिवाइड करना होगा, डिवाइड करने का मतलब है इसके इन्वर्स से मल्टीप्लाई, ठीक है। क्या होगा, कैंसिलेशन हुई और कैंसिलेशन होके वन आ गया यहाँ पे सिंपलेस्ट रेशो कार्बन का। इसी तरीके से यहाँ पे ट्वेंटी था, जब मैं इससे डिवाइड कराऊंगा इसका मतलब है इसके इन्वर्स से मल्टीप्लाई ट्वेल्व अपॉन एटी, जीरो से ज़ीरो कैंसिल, इससे ये कैंसिल फोर आ गया, फोर से इसको कैंसिल किया थ्री आ गया, तो हमारे पास हाइड्रोजन कितना है थ्री, तो ये कितना बन गया हमारे पास, एक कार्बन तीन हाइड्रोजन, empirical formula हमारे पास ये आ गया। अब मैंने यहाँ पर तुम लोगों को एक चीज़ समझाई कि हम परसेंट कंपोजिशन वाले स्टेप को स्किप भी कर सकते हैं, डायरेक्टली अगर मैं सॉल्व करूँ उससे भी हो जाएगा। कैसे, मासेस मुझे पता है कार्बन हाइड्रोजन के कि कितना मास आया हुआ है कार्बन का, ट्वेल्व आया हुआ है, हाइड्रोजन का कितना आया हुआ है देखें थ्री आया हुआ है। मैं डायरेक्टली इसको ATOMIC mass से डिवाइड करा देता हूँ, डायरेक्टली ATOMIC mass से डिवाइड करा देंगे हम mole रेशो निकालने के लिए। तो ट्वेल्व से डिवाइड किया, वन से डिवाइड किया, हमारे पास ये वन आ गया, थ्री आ गया। इन दोनों में छोटी वैल्यू कौन सी है, वन। वन को वन से डिवाइड कराएंगे सिंपलेस्ट रेशो इसका वन आ जाएगा, वन को थ्री से डिवाइड कराएंगे इसका भी थ्री आ जाएगा हमारे पास, और ये हमारे पास सिंपल सा फार्मूला जनरेट हो गया। ठीक है जी, तो इस तरीके से हम empirical formula निकाल सकते हैं। आगे चलते हैं, इससे रिलेटेड और क्वेश्चंस भी सॉल्व करते हैं। देखें सपोज़ ये सैंपल है हमारे पास कि सैंपल के अंदर तीन ग्राम कार्बन मौजूद है और zero point two five gram hydrogen मौजूद है। इसका empirical formula हमने कैलकुलेट करना है। कैसे कैलकुलेट करेंगे भाई, बहुत सिंपल सी चीज़ है। अब हमें ज़ाहिर है बेसिक्स पता है, कॉन्सेप्ट क्लियर है, तो हमने परसेंट कंपोजिशन निकालने की ज़हमत करनी ही नहीं है। हमारे पास मास है, उसी को हमने डिवाइड करा देना है। थ्री को डिवाइड करा देना है ट्वेल्व से, ज़ीरो पॉइंट टू फाइव को डिवाइड करा देना है वन से। हमारे पास क्या आ गया, mole रेशो आ गया। mole रेशो यहाँ पर कितना बन रहा है, यहाँ पर वन अपॉन फोर आ जाएगा, मतलब ज़ीरो पॉइंट टू फाइव, और यहाँ पर ऑलरेडी ज़ीरो पॉइंट टू फाइव है। इन दोनों में से ज़्यादा छोटी वैल्यू कौन सी है? कोई भी नहीं, दोनों बराबर ही हैं, तो किसी भी एक को दोनों से डिवाइड करा देंगे। सिंपलेस्ट रेशो हमारे पास क्या आ जाएगा, वन इस टू वन का आ जाएगा। बहुत बेसिक सी चीज़। तो सी एच हमारे पास क्या बन गया, empirical formula बन गया। Similar to that next question देखते हैं। सपोज नेक्स्ट क्वेश्चन हमें दिया है कि we have a nitrogen oxide, जिसके अंदर नाइट्रोजन है, सपोज 26% नाइट्रोजन है, ठीक है। अब इसका हमने empirical formula निकालना है, ये सवाल है कंप्लीट। कैसे निकालें? अब नाइट्रोजन की परसेंटेज दी हुई है तो ऑब्वियस सी बात है ऑक्सीजन दूसरा एलिमेंट है, इसके अलावा कोई एलिमेंट होगा नहीं, बाइनरी कंपाउंड है एक तरह का, दो ही एलिमेंट हैं, तो ऑक्सीजन की परसेंटेज कितनी आएगी, 74% आएगी। अब ये दोनों हमें परसेंटेज पता करनी, पता करी हुई है हमने, empirical formula पता करना है। empirical formula किस तरीके से पता करते हैं, देखो बहुत सिंपल सी चीज़ है। हमारे पास नाइट्रोजन है, ऑक्सीजन है, परसेंट कंपोजिशन यहाँ पर है, कितनी है 26, ऑक्सीजन की 74। क्या करेंगे, mole रेशो निकालेंगे। mole रेशो निकालने के लिए हमने क्या कर दिया, डिवाइड बाय 14 जो कि इसका atomic mass है, इसको डिवाइड कर देंगे 16 से। डिवाइड करने के बाद ऑब्वियस सी चीज़ है, पहली चीज़ हमें ये देखनी है कि ज़्यादा छोटा अमाउंट किसका है। अब ये अगर mole रेशो आ गया, अगर मुझे ये चीज़ क्लियर है यहाँ पे कि ज़्यादा छोटा किसका है अमाउंट, तो कैंसिलेशन के बगैर भी मैं उसी से दोनों को डिवाइड कर सकता हूँ, ठीक है। तो इस चीज़ की भी थोड़ी प्रैक्टिस कर लीजिएगा फ्रैक्शंस की कि ज़्यादा छोटा अमाउंट किसका है। यहाँ पर डिनोमिनेटर ज़्यादा छोटा है, न्यूमिनेटर बहुत ज़्यादा बड़ा है, जिसकी वजह से इसका आंसर कंपैरेटिवली बड़ा आएगा। यहाँ पर हमारे पास जो डिफरेंस है इन दोनों का कंपैरेटिवली कम है, न्यूमिनेटर इतना ज़्यादा बड़ा नहीं है जितना इसके अंदर है, ठीक है, जिसकी वजह से यहाँ पर आंसर कंपैरेटिवली छोटा आएगा, ठीक है। तो ये ज़्यादा स्मॉलर वैल्यू है। जब हम इससे कैंसिल, जाहिर है जब ये छोटी वैल्यू है तो हम सिंपलेस्ट रेशो पता करने के लिए क्या करेंगे, इसको इसी से डिवाइड करा देंगे, वन आ गया, और सेवेंटी फोर अपॉन सिक्सटीन इसको इससे डिवाइड कराएंगे। डिवाइड कराने का मतलब है fourteen upon twenty six, cancellation कराएंगे, जितना मैक्सिमम कैंसिल हो सकता है कैंसिल करेंगे, ठीक है। यहाँ सेवन आ गया, यहाँ एट आ गया, इसके बाद हमने इसको भी कैंसिल कर देना है। यहाँ पर हमारे पास आ गया सपोज़ थर्टीन और यहाँ पर आ गया थ्री, और सेवन, ठीक है। और ये तकरीबन तकरीबन भी कैंसलेशन के बाद ये तकरीबन फोर्टीन के करीब लग रहा है। इसको कैंसिल कर देता हूँ मैं, यहाँ पे नीचे टू आ जाएगा, ठीक है। और ये कैंसिल कर देंगे यहाँ पर ऊपर एट फाइव फोर्टी, फोर्टी के करीब है, राउंड ऑफ कर दें थोड़ा, फोर अपॉन टू इस तरीके से सही है, ठीक है। यहाँ कैंसिल करके हमारे पास आ गया फाइव अपॉन टू। अच्छा, अब कैंसिलेशन के बाद जब हमारे पास फाइव अपॉन टू आ रहा है तो इसका मतलब है यहाँ पर होल नंबर तो आया नहीं। अब मुझे तो सिंपलेस्ट रेशो के अंदर क्या चाहिए होता है, होल नंबर चाहिए होता है। यहाँ पर मेरे पास होल नंबर नहीं आ रहा, यहाँ पर मेरे पास क्या आ रहा है, एक फ्रैक्शन आ रहा है। इसके अंदर डिनोमिनेटर हटाना पड़ेगा। कैसे हटाऊँ, एक मेरे पास ये आ रहा है वन, दूसरा मेरे पास फाइव अपॉन टू आ रहा है। टू डिनोमिनेटर से हटाने के लिए क्या करूँगा, दोनों को इससे मल्टीप्लाई करा दूंगा। जब मल्टीप्लाई कराऊंगा तो यहाँ पर टू आ जाएगा और यहाँ पर टू से टू कैंसिल हो जाएगा, फाइव हो जाएगा, ठीक है। तो एन टू ओ फाइव ये हमारे पास empirical formula आ गया, ठीक है। इस तरह से हो जाएगा। आगे चलते हैं, अब हम थोड़ा आ जाते हैं उसकी तरफ, molecular formula की तरफ। empirical formula जब कैलकुलेट करना सीख जाएंगे उसके बाद फिर molecular formula की तरफ आएंगे। मॉलिक्यूलर फार्मूले के लिए हमें पता होना चाहिए एन, ताकि एन से मल्टीप्लाई करा के हम क्या निकाल सकें, molecular formula. कैसे निकालेंगे, देखें molecular formula मास अगर आपको दिया हुआ है तो आप empirical formula मास से उसे डिवाइड कराएंगे, आपको क्या पता चल जाएगा, एन पता चल जाएगा। एन पता चलने का फ़ायदा ये होगा कि एन को आप मल्टीप्लाई करा लेंगे empirical formula से तो आपको molecular formula भी पता चल जाएगा, ठीक है। देखते हैं, सवाल एक और दे देता हूँ मैं। देखिए मॉलिक्यूलर फार्मूले से रिलेटेड अब जो सवाल है वो सपोज़ करें इस तरह से आ सकता है कि हमें बोला जाए कि भाई नाइन ग्राम हमारे पास है, nine gram sample of carbohydrate, ठीक है। अब कुछ बेसिक टर्म्स का आपको मतलब पता होना चाहिए, जैसे हाइड्रोकार्बन बोला हुआ है तो उसके अंदर कौन से एलिमेंट्स होंगे, सिर्फ कार्बन और हाइड्रोजन। अब हाइड्रोकार्बन की बजाय अब यहाँ कार्बोहाइड्रेट बोला हुआ है तो इसका क्या मतलब होगा कि इसमें कार्बन भी होगा, हाइड्रोजन भी होगा और ऑक्सीजन भी होगा। अब सपोज करें यहाँ पे दे रखा है 3.6 ग्राम, 9 ग्राम के अंदर 3.6 ग्राम कार्बन है, 0.6 ग्राम हाइड्रोजन है, ऑक्सीजन का मास ही उन्होंने नहीं दिया हुआ है अपनी वर्डिंग के अंदर, ठीक है। तो आप कैसे निकालेंगे, आप टोटल कंपाउंड के मास में से इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करेंगे, आपको क्या मिल जाएगा, इस एलिमेंट का मास भी मिल जाएगा, ठीक है। जिस तरह का भी सवाल हो एज पर रिक्वायरमेंट आपने डिसीजन लेना होगा, ठीक है। अब मास दे रखें, हम क्या निकालेंगे, mole रेशो निकालेंगे डायरेक्टली। परसेंट कंपोजिशन की हमें समझ में आ गया, ज़रूरत नहीं है। क्या करेंगे, ट्वेल्व से डिवाइड करा दिया वन से और सिक्सटीन से एज यूजुअल, ठीक है। कैंसिलेशन करनी होगी, यहाँ पर मुझे नज़र आ रहा है, अगर आपको पता चल जाए कि भाई उसका मल्टीपल है, दिख रहा हो तो कर सकते हैं। अब ट्वेल्व को थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई करने पे थर्टी सिक्स आता है, ठीक है। यहाँ डेसिमल पॉइंट है, मतलब टेन से डिवाइड हो रहा होगा, तो मैं क्या करूँगा, कैंसिलेशन करके three upon ten as it is लिख लूँगा। अगर मैं गौर से देखूँ तो यहाँ पर भी मुझे नज़र आ रहा है, यहाँ पे क्या नज़र आ रहा है कि सिक्सटीन को थ्री से मल्टीप्लाई करने पे फोर्टी एट आता है, सिक्सटीन का टेबल जिसको याद होगा उसे पता चल जाएगा, ठीक है। यहाँ पर भी क्या आ गया, थ्री अपॉन टेन। इसका क्या मतलब हुआ कि ज़ीरो पॉइंट थ्री बन रहा है, ज़ीरो पॉइंट सिक्स है और ये ज़ीरो पॉइंट थ्री है। वन से डिवाइड करने पे तो कोई फ़र्क ही नहीं पड़ा। तो जो स्मॉलेस्ट वैल्यू है वो ज़ीरो पॉइंट थ्री है, इसी को इन सबसे डिवाइड करा देता हूँ। क्या होगा, ज़ीरो पॉइंट थ्री को जब ज़ीरो पॉइंट थ्री से डिवाइड कराएंगे वन आ जाएगा, ज़ीरो पॉइंट थ्री को जब डिवाइड कराएंगे ज़ीरो पॉइंट सिक्स से तो टू आ जाएगा, और यहाँ पर भी वन आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि ज़ीरो पॉइंट थ्री को ही हम उससे डिवाइड करा रहे थे। ये सिंपलेस्ट रेशो है, मतलब empirical formula हमारे पास क्या आ गया, सी एच टू ओ, ये empirical formula है। empirical formula अगर पता चल गया मुझे तो अब मैं क्या पता करूँगा, एन की वैल्यू, ताकि मैं उसका इंटीग्रल मल्टीपल जो उसका molecular formula है वो निकाल सकूँ। molecular formula का जो हमें molecular formula मास दिया हुआ है, सपोज इन्होंने दिया हुआ है one eighty, one eighty A M U इन्होंने molecular formula मास दिया हुआ है। तो अब molecular formula मास को मैं कहाँ रखूँगा, ऊपर रखूँगा, empirical formula मास को मैं नीचे रखूँगा। कैसे, twelve plus two plus sixteen कितना बन रहा है हमारे पास यहाँ पे ऐड करके देखें, ये हमारे पास आ जाएगा टोटल थर्टी। ज़ीरो से ज़ीरो कैंसिल कर दिया और थ्री से इसको कैंसिल किया, सिक्स बन गया। मतलब एन की वैल्यू क्या आ रही है, सिक्स आ रही है। एन पता चल गया तो हम क्या करेंगे, एन को मल्टीप्लाई करा देंगे empirical formula से, हमारे पास क्या आ जाएगा, molecular formula आ जाएगा, ठीक है। molecular formula ये हमें इस तरह पता चल गया, मल्टीप्लाई कराएंगे तो C six H twelve O six, ये इस तरीके से हमने molecular formula कैलकुलेट करना सीख लिया, ठीक है। कोई भी क्यूरी हो आप लोगों को, कोई भी सवाल हो, किसी तरह कोई इशू हो तो कमेंट्स में ज़रूर पूछिएगा, लाइक करिएगा और सब्सक्राइब करिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया।